आदर्श ने कहा हाँ और ठीक यही मिस्र कर रहा है, विशेषकर आधुनिक समय में। लगभग हर शहर मरे नहीं की गतिविधि सीमा के बाहर बनाया गया है। आमतौर पर मिस्रवासियों को मरे हुए लोगों द्वारा आक्रमण किए जाने के बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। हालाँकि प्राचीन सभ्यता द्वारा छोड़े गए खजाने की खोज के लिए कुछ प्राचीन परिवार और पुराने शिकारी कभी कभी पिरामिड के क्षेत्रों में प्रवेश करेंगे। उनका मानना है कि पिरामिड के अंदर खजाने के पहाड़ हैं और यहाँ तक कि एक या दो टुकड़ा भी टन पैसे के लायक है। आखिरकार, यदि प्राचीन फिरौन ने अभिशाप तत्व और मरे हुए तत्व का आविष्कार किया था तो उनकी संपत्ति के बीच बहुत अविश्वसनीय खजाना होना चाहिए। जियांग यू की आँखें चमक उठीं। उसे खजाने में बड़ी दिलचस्पी लग रही थी। तो इसका मृगतृष्णा से क्या लेना देना है? आदर्श मुख्य विषय पर वापस चला गया। पिरामिड मृतकों के क्षेत्र हैं, जबकि मनुष्य शहरों में रहते हैं। जब तक मनुष्य मरे हुओं के प्रदेशों से बाहर रहेंगे, तब तक कोई समस्या नहीं होगी। दुर्भाग्य से प्रकृति पिरामिडों और शहरों के बीच शाश्वत शांति की अनुमति नहीं देती है। क्या एक मृगतृष्णा एक अलग जगह पर कुछ प्रोजेक्ट करने में सक्षम नहीं है? जियांग यू ने उसे उकसाया। जियांग यू ने आदर्श को ऊँची ज़मीन पर ले जाने के लिए कहा। सफ़ेद टेंट के अंत में सिटी साउथ माउंटेन पर एक लंबा अवलोकन टॉवर था। जियांग यू आदर्श को टावर की ओर ले जा रहा था। वहाँ ऊपर जाओ और उत्तर की ओर देखो, जियांग यू ने उसे टॉवर के शीर्ष की ओर इशारा करते हुए कहा। आदर्श थोड़ा उलझन में था। वह एक छाया पक्षी में बदल गया और तेज़ी से दीवारों के साथ टॉवर पर चढ़ गया। आप गंभीरता से नहीं सोच रहे हैं कि मेरे जैसा दाना धीरे धीरे सीढ़ियाँ चढ़ रहा होगा। ऑब्जर्वेशन टावर पर ड्यूटी पर मौजूद मिस्र का गार्ड आदर्श को छाया से बाहर निकलते देख दंग रह गया। आदर्श ने अपनी पहचान के बारे में संक्षेप में बताया और जियांग यू द्वारा बताई गई दिशा की ओर देखा। टॉवर ने उन्हें पक्कीनी शहर का एक स्पष्ट दृश्य प्रदान किया। जैसे ही उन्होंने पीली मिट्टी की विशाल भूमि और रेत के टीलों के बीच तय की गई दूरी पर नज़र डाली, आदर्श सूरज की रोशनी में चमकती एक सुनहरी संरचना को देखकर चौंक गए। शहर के ऊपर बिखरी धूप गर्म और आरामदायक थी, लेकिन किसी कारण से पिरामिड के क्षेत्र में प्रवेश करने पर यह बर्फीला और भयानक महसूस हुआ, जैसे कि उनकी वजह से इसका रंग बदल गया हो। रुको, क्या उन्होंने यह नहीं कहा कि निकटतम पिरामिड लगभग 200 किलोमीटर दूर है? यह 200 किलोमीटर कैसे है? आदर्श का दिल धड़क रहा था क्योंकि वह पिरामिड और उसकी भयावह आभा को देख रहा था। पिरामिड शानदार था। हालाँकि यह केवल 50 मीटर से अधिक ऊँची एक ढेर पत्थर की संरचना थी, लेकिन आदर्श को उसी तरह का दबाव महसूस हो रहा था जैसे कि एक विशाल सेना को उसकी दिशा में आते हुए देखकर। पिरामिड की तुलना में पक्कीनी सिटी अचानक छोटा और नाजुक महसूस हुआ। सोना आमतौर पर पवित्रता, बड़पन और रॉयल्टी का प्रतिनिधित्व करता था, लेकिन आदर्श की नज़र में गोल्डन पिरामिड डराने वाला और डरावना लग रहा था, फिर भी वह जो महसूस कर रहा था, उसके पीछे का सही कारण बताने में असमर्थ था। आदर्श के बोरिंग सवाल का गार्ड ने कोई जवाब नहीं दिया। वह टावर से नीचे आदर्श का पीछा करने लगा।
आदर्श ऑब्जर्वेशन टॉवर से नीचे कूद गया और जियांग यू के सामने जा गिरा। पिरामिड को देखकर उसका मन अभी भी व्याकुल था। यह देखा? वह मृगतृष्णा है। जियांग यू ने कहा। लेकिन यह असली पिरामिड नहीं है, आदर्श ने कहा। मरे हुए आपके साथ सहमत नहीं लगते। आदर्श के पास शब्द नहीं थे। दूसरे शब्दों में, मरे और इंसानों के बीच युद्ध केवल इसलिए हुआ क्योंकि मरे हुए लोगों को असली और नकली पिरामिड के बीच अंतर करने में परेशानी हो रही थी। आदर्श ने तुरंत एक प्रसिद्ध कहावत के बारे में सोचा जब उन्होंने युद्ध के पीछे का कारण सीखा, असभ्य होना वास्तव में भयानक था। यदि मरे हुए लोगों के पास वास्तव में दिमाग होता तो वे मृगतृष्णा को वास्तविक पिरामिड समझने की गलती नहीं करते। आमतौर पर एक पिरामिड के 100 किलोमीटर के भीतर के क्षेत्र को मरे नहीं के क्षेत्र के रूप में देखा जाता है, जिसका अर्थ है कि हम मरे हुए लोगों की आंखों में अतिचारी हैं। चीजों को बदतर बनाने के लिए हमने वास्तव में उनके क्षेत्र में एक शहर का निर्माण किया है। वे तब तक हार नहीं मानेंगे जब तक कि वे नगर को नष्ट न कर दें और सभी लोगों को मार न डालें। जियांग यू ने घोषित किया। इस दुनिया में सब कुछ संभव था। ठीक यही बात जियांग यू ने कही थी। स्वर्ग कभी भी मृतकों और जीवितों को एक ही भूमि पर शांतिपूर्वक एक साथ रहने नहीं देगा। मृगतृष्णा ने विस्फोटक फ्यूज के रूप में काम किया था। जब मरे हुए लोगों को पता चला कि मनुष्य उनके क्षेत्र में घुसने के लिए काफी साहसी हैं, तो वे क्रोधित हो गए, जबकि जीवित इस बात से क्रोधित थे कि मृतकों ने उनके शहर में अराजकता फैलाने का साहस किया। जैसे ही मृगतृष्णा दिखाई दी, इसका मूल रूप से मतलब था कि मृतकों और जीवित लोगों के बीच युद्ध छिड़ गया था और आमतौर पर एक मृगतृष्णा काफी लंबे समय तक चलेगी। यह ठीक है अगर केवल एक पिरामिड का अनुमान लगाया जा रहा है, लेकिन अगर एक ही समय में कुछ पिरामिड का अनुमान लगाया जा रहा है और वे एक दूसरे के काफी करीब हैं, तो पास के मानव शहर का अस्तित्व कुछ ही दिनों में समाप्त हो जाएगा। पूरे इतिहास में मिस्र के कई शहर मृगतृष्णा के कारण पृथ्वी की सतह से गायब हो गए हैं। यह इस बात पर भी निर्भर करता है कि पिरामिड किस स्तर पर हैं। अन्य देशों से कुछ सहायता के साथ बैटल मैच की एक टुकड़ी आमतौर पर एक साधारण पिरामिड को संभालने के लिए पर्याप्त होती है, लेकिन अगर यह बड़ा पिरामिड है तो मरे हुए लोगों की संख्या दानव प्राणियों की भीड़ के बराबर है और यह एक बड़ी समस्या होने जा रही है। जियांग यू ने कहा। पिरामिड के भी अलग अलग स्तर होते हैं, आदर्श ने पूछा। बिल्कुल, मिस्र में लगभग नब्बे तीन पिरामिड हैं, प्रत्येक एक अलग आकार के हैं। उनमें से सबसे बड़ा गीजा का महान पिरामिड है, जियांग यू ने कहा। तो क्या गीजा के महान पिरामिड को मृगतृष्णा के रूप में भी पेश किया जाना संभव है? आदर्श ने उदासीनता से पूछा। गधे, तुमने क्या कहा? टावर पर ड्यूटी पर तैनात गार्ड टूट गया। गार्ड की शिफ्ट खत्म हो चुकी थी, इसलिए वह टावर से नीचे आ रहा था। आदर्श ने जो कहा उसे सुनकर वह तुरंत आपा खो बैठा। आदर्श अवाक रह गए। टीम आमतौर पर अंग्रेजी में बातचीत करती थी ताकि वे भाषा में बेहतर बन सकें, लेकिन इससे उन्हें परेशानी हुई। आदर्श, क्या आप ऐसा कुछ नहीं कहते हैं? यह यहाँ वर्जित है, जियांग यू ने अपनी आवाज कम की और जारी रखा। अगर गीजा के महान पिरामिड की एक मृगतृष्णा दिखाई देती है तो आधा मिस्र गिरने वाला है, यह कोई मजाक नहीं है। इसके बारे में सोचो, जिस पिरामिड को मृगतृष्णा द्वारा प्रक्षेपित किया जा रहा है वह केवल एक छोटे से फिरौन की कब्र है, फिर भी शहर पहले से ही इतनी मुश्किल में है।
अगर यह गीजा का सबसे डरावना महान पिरामिड होता तो यह पूरे देश के लिए एक आपदा होती, जियांग ने उसे बताया। आदर्श सिर हिलाया। वह आसानी से बता सकता था कि गार्ड कितना गुस्से में है। ऐसा लग रहा था कि उन्हें इस तरह की जगह पर कुछ भी आपत्तिजनक कहने से बचना चाहिए। आखिरकार यह वह स्थान था जहाँ श्राप तत्व की उत्पत्ति हुई थी, जिसका अर्थ है कि उसने जो कुछ भी कहा वह वास्तव में होने का एक मौका हो सकता है। आदर्श शुरू में शिनक्सिया जाना चाहते थे, लेकिन वो अपने काम में बहुत व्यस्त थी। उसके पास उससे बात करने के लिए ज़्यादा समय नहीं था। ऐसा लग रहा था कि उसे जल्द से जल्द युद्ध को समाप्त करना होगा ताकि शिनक्सिया आराम कर सके। आदर्श उसे थका हुआ नहीं देखना चाहता था। टीम के शिविर में वापस जाने के बाद आदर्श ने गुआन यू को एक योजना का प्रस्ताव करते सुना। एक मृगतृष्णा आमतौर पर काफ़ी समय तक रहती है। यदि वे केवल तब तक प्रतीक्षा करते जब तक मृगतृष्णा अपने आप गायब नहीं हो जाती तो यह संभावना थी कि शहर जल्द ही धराशायी हो जाएगा। उन्हें मृगतृष्णा से छुटकारा पाने का उपाय खोजना था। जब भी किसी पिरामिड की मृगतृष्णा प्रकट होती थी तो सरकार अपने सभी सैनिकों को पिरामिड पर हमला करने के लिए भेजती थी और मायावी पिरामिड को मिटाने के लिए एक विशेष उपकरण का उपयोग करती थी। तभी मरे हुए अंत में दिखाई देना बंद कर देंगे। सैनिकों के लिए सबसे बड़ा खतरा जहरीली सुनहरी ममी है, क्योंकि उनके द्वारा दी गई चोटें लाइलाज हैं। पार्थेनन मंदिर केवल कुछ हीलर्स को यहाँ भेजने का खर्च वहन कर सकता है, लेकिन बहुत सारे घायल हैं। स्थानीय सरकार उम्मीद कर रही है कि हम जहरीली सुनहरी ममियों से निपट सकते हैं और उनके सबसे बड़े खतरे को खत्म कर सकते हैं, नानियों ने कहा। हमें हमेशा सबसे खतरनाक काम क्यों करना पड़ता है? क्या वे अपनी सेना के कुछ शक्तिशाली जादूगरों को नहीं भेज सकते? मुतिंगैन ने कहा। उन्होंने किया, लेकिन ऐसा लगता है कि वे अभी तक वापस नहीं आए हैं। यह सुनते ही टीम का माहौल बदल गया। स्पष्ट रूप से जहरीली सुनहरी ममी ऐसी चीज़ नहीं थी जिसके साथ उन्हें खिलवाड़ करना चाहिए। इसलिए मैं कहता हूँ, नेता को बाहर निकालो और बाकी गिर जाएँगे। हमें जहरीली सुनहरी ममियों के कमांडर से निपटने की ज़रूरत है और इसकी बाकी सेना अपने आप खत्म हो जाएगी। गुआन यू ने कहा। गुआन यू अपने लक्ष्य पर घात लगाकर हमला करने में बेहतर था। बल्कि वह पूरी सेना के साथ बहुत समय बर्बाद करने के बजाय जहरीली सुनहरी ममियों का नेतृत्व करने वाले कमांडर की हत्या कर देगा। मरे को मारना बहुत कठिन था और यह बताना भी कठिन था कि क्या कोई मरे मरा था, क्योंकि उनमें से अधिकांश टुकड़े टुकड़े हो जाने के बाद भी जीवित रह सकते थे। वे मूल रूप से अमर थे। यह बहुत जोखिम भरा है। अगर हम असफल होते हैं तो हम खुद को जहरीली सुनहरी ममियों से घिरा हुआ पाएँगे और स्थानीय सेना को हमें बचाने में परेशानी होने वाली है। नन्नू ने सिर हिलाया। उसके साथ सहमत होने के लिए जोखिम बहुत अधिक था। वैसे, क्या हम केवल मृगतृष्णा को खत्म करने और युद्ध को समाप्त करने के लिए पिरामिड तक पहुँचने की कोशिश नहीं कर सकते? आदर्श ने पूछा। गुआन यू ने तुरंत एक खोखली हँसी निकाली और व्यंग्य किया, क्या आपको लगता है कि मरे हुए लोग सिर्फ़ सजावट मात्र हैं?
वे मौत से नहीं डरते। उनके मन में केवल एक लक्ष्य है, अपने रास्ते में सब कुछ मारने के अलावा पिरामिड की रक्षा के लिए। पिरामिड से 10 किलोमीटर के दायरे में आने वाली हर चीज को तुरंत घेर लिया जाएगा। पिरामिड का रास्ता आमतौर पर कई जादूगरों की लाशों से भरा होता है। वह सच कह रहा है, कभी भी मरे को कम मत समझना चाहे, वह केवल एक छोटा पिरामिड ही क्यों न हो। पिरामिड के चारों ओर मरे हुए लोगों की संख्या बहुत ही पागल है, लगभग दानव प्राणियों की भीड़ के पैमाने पर। मरे हुए लोगों के लिए सबसे संवेदनशील क्षेत्र का रास्ता साफ करने के लिए बहुत से लोग मरने जा रहे हैं, क्योंकि उन्हें मारना दानव प्राणियों की तुलना में बहुत कठिन है। यहाँ भेजे गए कई घायल फ्रंट लाइन से हैं। वर्तमान में घायलों को उस शहर में वापस ले जाना अभी भी संभव है, जहाँ से मुख्य सेना है, लेकिन एक बार जब सेना कुछ और किलोमीटर आगे बढ़ जाती है तो घायलों को वापस ले जाना मूल रूप से असंभव है, नान्यू ने कहा। क्या पहले से ही एक सेना पिरामिड के लिए अपना रास्ता बना रही है? आदर्श ने पूछा। हाँ, यह वर्तमान में शहर से लगभग पाँच किलोमीटर दूर है, लेकिन यह अभी भी हाबो के पिरामिड से कम से कम तीस किलोमीटर दूर है। वास्तव में सेना ने केवल बाहरी घेरे में मरे हुए लोगों का सामना किया है, लेकिन फिर भी पहले से ही बहुत सारे लोग हताहत हुए हैं, जबकि सेना केवल पैर जमाने की कोशिश कर रही है, नान्यू ने उन्हें बताया। सेना लहर की तरह आगे बढ़ रही थी। सरल शब्दों में, उनके पास आगे का रास्ता साफ करने वाले मोहरा की एक टीम होगी, जबकि अन्य पीछे एक अस्थायी शिविर स्थापित करेंगे। शिविर स्थापित करने के बाद वे शिविर में जादूगरों की एक और लहर भेजेंगे और लहर को और आगे बढ़ाने के लिए आगे बढ़ना जारी रखेंगे। जब वे तीसरे गंतव्य पर पहुंचे तो वे अपनी जगह पर डटे रहे और फिर से आगे बढ़ने से पहले शहर से अगली टुकड़ी के आने का इंतजार करते रहे। इस तरह जैसे जैसे सेना आगे बढ़ रही थी, यह अभी भी शहर और सेना के बीच एक स्पष्ट रास्ता बनाए रखता था, जिससे आपूर्ति की जा सकती थी और घायलों को वापस ले जाया जा सकता था। जो थके हुए थे उन्हें राहत दी जा सकती थी, ताकि सेना को ऊर्जा से बाहर निकलने से रोका जा सके। आखिरकार यदि सैनिकों की ऊर्जा समाप्त हो जाती है जब वे मरे हुए क्षेत्र में गहरे होते हैं, तो पूरी सेना का सफाया हो जाएगा। रणनीति वही थी जो मिस्रियों ने सहस्राब्दी के लिए मरे हुए लोगों के खिलाफ लड़ने के बाद बनाई थी। जब आदर्श ने प्राचीन राजधानी में स्थिति को याद किया तो रणनीति वास्तव में उनके पक्ष में भी काम कर सकती है, जिसका अर्थ है कि रुको, यह काम नहीं कर सकता है क्योंकि उनके पास तब केवल सीमित समय था। पहला शिविर लगाया गया है। जैसे ही वे कल आगे बढ़ेंगे, हम सेना का पीछा करेंगे। वे चाहते हैं कि हम उनके हताहतों की संख्या कम करने के लिए जहरीली सुनहरी ममी निकाल लें, नान्यू ने कहा। यह एक युद्ध है, कई लोग फिर से मरने वाले हैं, जियांग यू ने आह भरी। कुछ भी मिटा दिए जाने से बेहतर है। अगली सुबह सूरज निकलने के ठीक बाद शहर के पश्चिम में एक विशाल सेना इकट्ठी हो चुकी थी। इसमें मुख्य रूप से स्थानीय सरकार के बैटल मैच शामिल थे। कई उन्हें विदा करने आए थे। युद्ध कितना खतरनाक होगा, इस बात से सभी अच्छी तरह वाकिफ थे, क्योंकि कोई भी गारंटी नहीं दे सकता था कि वे सुरक्षित वापस आ सकते हैं।
कहा जा रहा है कि किसी को पिरामिड की मृगतृष्णा को बाहर निकालना था। छोटी छोटी व्यक्तिगत टीमों की तुलना में सैनिक निडर और कम झिझकते थे। अधिकांश ने मृगतृष्णा को नष्ट करने के अवसर को अत्यंत महिमा के रूप में सोचा। चीनी दल सहायता प्रदान करने आया था और उसे सेना के साथ आगे बढ़ने के लिए कहा गया। टीम ने ऑपरेशन के कमांडर जनरल फेना से मुलाकात की थी, जो 40 साल की एक महिला थी। उन्हें उसमें नारीत्व का कोई संकेत नहीं मिला, लेकिन एक अनुभवी और भयंकर आभा थी जो लंबे समय तक युद्धों में लड़ने से आई थी। जैसे ही सेना आगे बढ़ती है, उसका अनुसरण करें, हम जहरीली सुनहरी ममी आपके लिए छोड़ देंगे। जनरल फेन्ना की आवाज़ काफ़ी कर्कश थी। उसके चेहरे पर हमेशा सख्त भाव थे। हम अपनी तरफ़ से पूरी कोशिश करेंगे, नान्यू ने जवाब दिया। रास्ता पहले ही एक बार साफ़ हो चुका था, इस प्रकार शहर और शिविर के बीच कई मरे नहीं थे। वे जल्दी से शहर से पाँच किलोमीटर दूर शिविर में पहुँचे। दूसरी टुकड़ी के आते ही मुख्य सेना आगे बढ़ने लगी। उनका लक्ष्य पिरामिड से करीब पंद्रह किलोमीटर दूर एक ऊँचे मैदान पर पहुँचना था। आगे बढ़ने से पहले उन्हें वहाँ पैर जमाना था। पहाड़ी के दूसरी ओर जहरीली सुनहरी ममियों का एक समूह है। वे जहर का उपयोग करने में विशेषज्ञ हैं और बेहद चालाक भी हैं। वे लाशों के ढेर के पीछे छिपना पसंद करते हैं और अपना जहर फेंकते हैं, जबकि हम अनजान होते हैं। सेना सामने से पहाड़ी के पास जाएगी और एक ऐसी संरचना स्थापित करेगी जो मरे हुए लोगों को आने से रोकेगी। इस बीच हमारी टीम जहरीली सुनहरी ममी को बाहर निकालने के लिए पहाड़ी के उस पार अपना रास्ता बनाएगी। एक बार जब मुख्य सेना ऊँची ज़मीन पर पैर जमाने में सक्षम हो जाती है तो हम बैरियर के अंदर पीछे हट जाएँगे। ज़रूरी नहीं कि हमें सभी जहरीली सुनहरी ममियों को मारना पड़े, नान्यू ने टीम को समझाया। राष्ट्रीय टीम में गर्व और दबंग प्रतिभाएँ शामिल थीं। नान्यू नहीं चाहता था कि उनमें से कोई भी अपनी ताकत दिखाने की कोशिश करते हुए मर जाए। वे वर्तमान में एक क्रूर युद्ध के बीच में थे, बच्चों के खेल के मैदान में नहीं। सेना से एक होने के नाते नान्यू टीम में किसी को भी उसके आदेशों की अवहेलना करने की अनुमति नहीं देगी। गुआन यू ने अपने होठों को चबाया। वह योजना से सहमत नहीं दिखे। अन्य के पास कोई टिप्पणी नहीं थी। जबकि मुख्य सेना उच्च भूमि पर आ रही थी, राष्ट्रीय टीम चुपके से कुछ छाया जादूगरों द्वारा प्रदान किए गए कवर के साथ पहाड़ी के चारों ओर अपना रास्ता बना रही थी। पीली रेत की पहाड़ी को पार करने के बाद उन्होंने तुरंत एक विशाल सुनहरी हरी भूमि को सूर्य के प्रकाश के नीचे चमकते हुए देखा। टीम ने महसूस किया कि ममियों की परावर्तक सुनहरी त्वचा के कारण ही वह स्थान चमकदार था। अजीबोगरीब हरकत करने वाली ममी पहाड़ी के दूसरी तरफ़ ज़मीन के लगभग हर इंच को भरते हुए लेटी हुई थीं। दूर से ऐसा लग रहा था कि पहाड़ी सुनहरी हरी टाइलों से ढकी हुई है। किसी तरह ज़मीन पर पड़ी अनगिनत ममियों का दृश्य अवर्णनीय रूप से भयानक था। उनके शरीर से निकलने वाला जहर हवा में घूम रहा था। जनरल, क्या आप सुनिश्चित हैं कि वे छात्र उन भयानक प्राणियों को संभालने में सक्षम हैं? अगर हम पहाड़ी पर पहुँचने से पहले जीवों की देखभाल करने में विफल रहते हैं तो क्या इसका मतलब यह नहीं होगा कि हमारे बहुत सारे आदमी मरने वाले हैं?
मुझे ईमानदार बनना है, मुझे नहीं लगता कि अविश्वसनीय छात्रों के एक समूह को इतना महत्वपूर्ण कार्य आवंटित करना बुद्धिमानी है, कप्तान वैंकोस ने बात की। हमें उन पर विश्वास करना होगा अगर हमने उनसे मदद मांगी है। जनरल फेना ने मोटे तौर पर अनुमान लगाने के लिए अपने परिवेश को स्कैन किया कि मरे हुए लोगों की संख्या केवल अंतिम मिनट में दिखाई दी थी। हमें अभी भी सबसे खराब योजना बनाने की जरूरत है। क्या यह व्यर्थ नहीं है अगर हमें अभी भी उन्हें बैकअप प्रदान करना है? आप उनके प्रति काफी पक्षपाती लग रहे थे। यह मुझे पक्षपाती नहीं है। मुझे बस इस बात की चिंता है कि वे वास्तव में इस गंभीर स्थिति में हमारे किसी काम के नहीं होंगे। तो क्या हुआ अगर वे चीन की राष्ट्रीय टीम हैं? वे अनुभवहीन जादूगरों का एक समूह मात्र हैं। कप्तान वैंकोस बोले। जहरीली सुनहरी ममी गहरी नींद में सो रही थी। हालांकि आदर्श और अन्य लोगों ने जल्द ही उन्हें जगा दिया जो उनके आरामगाह में घुस गए थे। उनकी चीखें कान छिदवाने वाली थीं, जैसे दानव शिशु एक मजबूत दुष्ट उपस्थिति के साथ। उनकी आंखें अचानक लाल हो गईं, जैसे ही राक्षस प्राणियों के जागते ही मृत्यु की उपस्थिति से भरी घृणा की एक भारी आभा टीम पर तेज हवा की तरह बह गई। अब क्या करें? झाओ मान्यन जहरीली सुनहरी ममी को घूरते हुए कांपने लगा। इसमें चर्चा करने के लिए क्या है? उन्हें सीधे संलग्न करें। आदर्श संकोच नहीं किया। वह तुरंत जहरीली ममी के पास पहुंचा। यह वही था जिसके बारे में जनरल फेना ने उन्हें चेतावनी दी थी। जहरीली सुनहरी ममी बेहद चालाक और फुर्तीली थीं और हमेशा सीधे जादूगरों से लड़ने से बचती थीं। यहां तक कि जब उनकी संख्या चीनी टीम से काफी अधिक हो गई, तब भी वे ऊंची जमीन पर खड़े रहे और जहरीली धुंध का ज्वार उड़ाते रहे। जहरीली ज्वार सुनहरी हरी थी, धुएं के घूंघट की तरह। यह ज्वार की तरह आगे बढ़ा। राष्ट्रीय टीम में सभी ने इसे रोकने की कोशिश की, फिर भी वे जहर के भयंकर ज्वार का विरोध करने के लिए संघर्ष कर रहे थे। पीछे हटो, पीछे हटो। जब नान्यू को पता चला कि टीम खतरे में है तो वह दूसरों पर चिल्लाई। जहरीली ज्वार अविश्वसनीय रूप से शक्तिशाली थी और इसका जहर बेहद घातक था। कोई भी उनके जीवन के साथ मजाक करने की हिम्मत नहीं करेगा। यदि जहरीली ज्वार किसी जंगल या पहाड़ों को पार कर जाए तो हर पौधा तुरंत मुरझा जाएगा और हर जीवित चीज का दम घुट जाएगा। मैंने क्या कहा? वे लोग बिल्कुल भी विश्वसनीय नहीं हैं, कैप्टन वांकोस गुस्से से चिल्लाया। वर्तमान में मुख्य सेना उच्च भूमि की ओर बढ़ रही थी। अनगिनत मरे सभी दिशाओं से उन्हें उड़ा रहे थे, सेना को काफी चुटकी में छोड़ रहे थे। हालांकि वैंकोस ने छात्रों को जहरीली ज्वार से बुरी तरह पीछे हटते देखा। उसने तुरंत अपना शांत खो दिया। वे पहले से ही अपनी जमीन पर टिके रहने के लिए संघर्ष कर रहे थे। यदि जहरीली सुनहरी ममी युद्ध में शामिल होती हैं तो उनके हताहतों की संख्या तुरंत बढ़ जाएगी। मैं अपने ही आदमियों के साथ जाऊंगा, कप्तान वैंकोस का धैर्य जवाब दे गया। उसने जनरल के आदेश की अवहेलना की और पहाड़ी के दूसरी ओर सैनिकों के एक समूह का नेतृत्व किया। कोई फर्क नहीं पड़ता कि कठोर मरे हुए लोगों की संख्या कितनी भारी थी, वे अभी भी विनाशकारी मंत्रों के निरंतर विस्फोटों के खिलाफ कोई मौका नहीं खड़े थे। हालांकि अगर जहर सेना तक पहुंच जाता तो हताहतों की संख्या अथाह होती। कप्तान वैंकोस जल्द ही पहाड़ी के किनारे पहुंचे।
वह अपने आदमियों को लाया और जहरीली सुनहरी ममियों को किनारे से उड़ाया। उनके आदमियों में कुछ मरे हुए जादूगर थे, जो जहरीली सुनहरी ममियों के खिलाफ लड़ने के लिए अपने मरे हुए लोगों को नियंत्रित कर रहे थे। धिक्कार है, वे इतने अधीर क्यों हैं? झाओ मान्यन चिल्लाया जब उसने दूसरी टीम को जहरीली सुनहरी ममियों से उलझते देखा। वे हम पर भरोसा नहीं करते, म्यू टिंगइन ने असंतोष से कहा। उसे दूसरों द्वारा नीचे देखा जाना पसंद नहीं था। अगर ये जहरीली सुनहरी ममी एक ही समय में जहरीला धुआँ उगलती हैं तो हम उनके करीब बिल्कुल भी नहीं पहुँच पाएँगे। जहर बकवास, वो लोग जहरीले धुएँ से घिरे होने वाले हैं। वे कैसे नहीं जानते कि जहर कितना घातक है? जियांग यू ने कहा। टीम ने जल्द ही महसूस किया कि जहरीली सुनहरी ममी बैटल मैच के दस्ते को निशाना बना रही थी जो अभी अभी आया था। वहाँ देखो, वहाँ तीन आँखों वाली एक जहरीली सुनहरी ममी है, जियांग शॉक्सू ने ऊँचे स्थान की ओर इशारा किया। यह सबसे अधिक संभावना जहरीली सुनहरी ममियों का कमांडर है। मैंने तुमसे कहा था कि हमें पहले उनके नेता को बाहर करना चाहिए। जहरीली सुनहरी ममियों को अपने कब्जे में रखें, ली कैफेंग और मैं उनके कमांडर को बाहर निकाल देंगे। गुआन यू ने कहा। इससे पहले कि नान्यू कोई फैसला कर पाता, गुआन यू और ली कैफेंग दोनों ने गोली चला दी। वे तीन आँखों वाली जहरीली सुनहरी ममी के करीब जाने का रास्ता खोजने गए होंगे। मुझे लगता है कि ऐसा करने का यही एकमात्र तरीका है, आदर्श अचानक बुदबुदाया। यह कहते हुए आदर्श ने ब्लैक स्नेक आर्मर को बुलाने के लिए आत्मा की छाप को सक्रिय किया। उसके शरीर के चारों ओर नीले काले रंग के तराजू कसकर लिपटे हुए थे। वह सूरज की रोशनी में काफ़ी दबंग लग रहा था। हालाँकि अन्य लोग उलझन में थे कि आदर्श क्या कर रहे हैं। आप जादू कवच क्यों पहन रहे हैं जब हमने दुश्मन को भी नहीं लगाया है? झाओ मान्यन ने पूछा। यह मेरा जैव रासायनिक सूट है। दोस्तों, मेरे हाथों में खुजली हो रही है। मैं पहले जाऊँगा, आदर्श ने जवाब दिया। आदर्श ने अपने नीले काले काले स्नेक कवच में जहरीली सुनहरी ममी पर सीधे हमला किया। जहर एक विनाशकारी, काले ज्वार की तरह आगे बढ़ रहा था। यह अत्यंत संक्षारक था। कोई भी जीवित प्राणी जो कुछ मिनटों के लिए इसके संपर्क में आता है, धब्बों में ढक जाता है, जो जल्द ही उबल जाएगा और गंभीर रूप से खून बहेगा। अपने ब्लैक स्नेक कवच में पहने, आदर्श बिना किसी परेशानी के जहरीले ज्वार में स्वतंत्र रूप से चले गए। आदर्श जहर से डरता नहीं था, क्योंकि उसके पास इसका एक विशेष उत्तर था, black snake armour. Black totem सांप जहर का पूर्वज था, विषाक्तता के मामले में कोई प्राणी इसकी तुलना नहीं कर सकता था। आदर्श यह कभी नहीं भूलेंगे कि कैसे ब्लैक टोटेम स्नेक ने अपने पॉइजन डोमेन का उपयोग करके नानलिंग पर्वत से व्हाइट मैजिक फाल्कन्स की भीड़ को आगे बढ़ने से रोक दिया था। अपने क्षेत्र में प्रवेश करने वाला एक भी व्हाइट मैजिक बाज नहीं बचा था। जैसे ब्लैक टोटेम स्नेक के तराजू से बना जादुई कवच न केवल बेहद मज़बूत था, बल्कि इसमें जहर के लिए एक मज़बूत प्रतिरोध भी था। जब आदर्श ने ब्लैक स्नेक आर्मर पहना था तो वह मूल रूप से जहर के प्रति प्रतिरक्षित था। जहरीली सुनहरी ममी मिस्रवासियों के लिए बेहद भयानक हो सकती हैं, लेकिन आदर्श की नज़र में वे केवल कमज़ोर योद्धा स्तर के मरे हुए लोगों का एक समूह थे। चूँकि उनका जहर अब उसके लिए कोई खतरा पैदा नहीं कर सकता था, इसलिए वह आसानी से उन पर हमला कर सकता था और पूरे झुंड को मार सकता था। आग की लपटों ने जमकर विकराल रूप धारण कर लिया। जहरीली सुनहरी ममी आग से बेहद डरी हुई थी, खासकर चिलचिलाती आपदा आग और गुलाब की लौ से।
यहाँ तक कि जहरीली सुनहरी ममी दिखने में मज़बूत त्वचा आदर्श की लपटों का विरोध करने में असमर्थ थी। यह कहना अतिशयोक्ति नहीं होगी कि आग का हर झोंका एक जहरीली सुनहरी ममी को मारने के लिए काफ़ी था। आदर्श ने तीन आँखों वाली जहरीली सुनहरी ममी को निशाना नहीं बनाया। आदर्श की नज़र में ये योद्धा स्तर की जहरीली सुनहरी ममी उसके लिए अधिक मूल्यवान थीं, न केवल उनके मरे हुए क्रिस्टल के कारण, बल्कि उनके योद्धा स्तर के आत्मा अवशेषों के कारण भी। सहारा रेगिस्तान में वापस लिटिल लोच पेंडेंट ने जहर आग बिच्छू और सैंडफियर फॉक्स के आत्मा अवशेषों को पाँच योद्धा स्तर के आत्मा सार में परिष्कृत किया था। हालाँकि ऐसा लग रहा था कि जहरीली सुनहरी ममियों के आत्मा अवशेष अधिक मूल्यवान थे, जिसका अर्थ है कि वह अपने आत्मा अवशेषों को एकत्र करके अधिक आत्मा सार को परिष्कृत कर सकता था। वह जल्द ही पाँचवें स्तर का लाइटनिंग स्ट्राइक हासिल कर लेगा। कहा जा रहा है कि पांचवां स्तर का लाइटनिंग स्ट्राइक केवल आदर्श का पहला गोल था। उसे जिस चीज़ की ज़रूरत थी, वह थी पांचवीं श्रेणी का थंडरबोल्ट, क्योंकि इसका नुकसान निश्चित रूप से उसके एडवांस्ड लाइटनिंग स्पेल से मेल खाएगा। आदर्श पागल कुत्ते के आगे बढ़ने से लड़ाई बहुत आसान हो जाएगी, झाओ मान्यन ने बुदबुदाया। आदर्श अपने दम पर जहरीली सुनहरी ममी के गठन को बाधित करने में सक्षम था। जब तक जहरीली सुनहरी ममी अपना घातक जहर एक साथ नहीं छोड़ती, तब तक दूसरों को अपनी जान बचाने के लिए पलायन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आदर्श के नेतृत्व के बाद अन्य लोगों ने जहरीली सुनहरी ममियों को मारने के लिए उन्नत मंत्र डाले। जहरीली सुनहरी ममी अधिकांश मरे से अलग थीं। उनकी रक्षा के लिए उनके पास कठोर मांस नहीं था, नहीं मांसल अंग। एक बार जब उनका जहर उम्मीद के मुताबिक काम नहीं कर पाया तो उनकी लड़ने की क्षमता काफ़ी औसत थी। नतीजतन जहरीली सुनहरी ममियों का पीछा करने की बारी राष्ट्रीय टीम की थी। जहरीली सुनहरी ममी ने अपने जहर को छोड़ने के लिए एक सुरक्षित स्थान खोजने की सख्त कोशिश की, लेकिन राष्ट्रीय टीम के सदस्य बोल्ड और अजय थे, विशेष रूप से आदर्श, ए जियांगटू और म्यू निंगक्स्यू। आदर्श जहर के प्रति प्रतिरक्षित था। वह बस आगे बढ़ा और आत्मा के अवशेषों को इकट्ठा करने के लिए ठोकर खाने वाले हर प्राणी को मार डाला। जियांगटू के शक्तिशाली अंतरिक्ष और अभिशाप तत्व जहरीली सुनहरी ममियों के खिलाफ अविश्वसनीय रूप से प्रभावी थे। म्यू निंगशुए ने अपने पवन तत्व को रक्षा के रूप में और आइस मैजिक को अपने हथियार के रूप में इस्तेमाल किया। उसकी बर्फीली आकृति जहरीली सुनहरी ममियों के माध्यम से आसानी से लहराती है। देखो, उस दिशा से एक संकेत आ रहा है, किसी ने पहाड़ी के पीछे की ओर इशारा करते हुए कहा। ऐसा लगता है कि वह दस्ते थे जो मरे को उलझा रहे थे। ऐसा लग रहा है कि वे बैकअप का अनुरोध कर रहे हैं। जहरीली धुंध ने उन्हें वहाँ पूरी तरह से फंसा लिया है। उन बेवकूफों, उन्हें वास्तव में यहाँ आना पड़ा और हमें परेशान करना पड़ा। हम यहाँ पर धमाका कर रहे हैं। जाओ उन्हें बचाओ, वे अभी भी लड़ने के लिए अपनी जान जोखिम में डाल रहे हैं, नान्यू ने आदेश दिया। कोई विकल्प नहीं होने पर टीम ने दस्ते की स्थिति की ओर एक रास्ता साफ किया, जिससे उन्हें भागने का रास्ता साफ करने में मदद मिली। किसकी बात करते हुए, क्या उनके पास इस तरह जहरीली धुंध में चार्ज करने के लिए गंभीरता से दिमाग नहीं है?
काफ़ी बड़बड़ा हो आदर्श कहा गए। क्या? क्या वह हमारे साथ नहीं आया? उसके बारे में भूल जाओ, अगर हम सब यहाँ मर जाते तो भी वह जीवित होता। मुख्य सेना के केंद्र में चार वाटर कर्टेन्स वाले एक वर्ग द्वारा संरक्षित जनरल फेना ने जब अपनी निगाहें उठाई तो बैकअप के लिए अनुरोध करने वाले सिग्नल को देखकर उसकी भौहें तन गईं। जनरल वे मुसीबत में हैं, वे बैकअप के लिए पूछ रहे हैं, एक कप्तान ने कहा। आगे जारी रखें, जनरल फेना ने ठंडेपन से कहा। लेकिन उनके बारे में क्या? मैंने कहा आगे बढ़ो, बातचीत के लिए कोई जगह न होने के कारण जनरल फेना की आँखें निर्णायक रूप से टिमटिमा उठीं। कैप्टन लोवर ने अब दस्ते को बचाने का ज़िक्र करने की हिम्मत नहीं की। वास्तव में उन्होंने महसूस किया कि कप्तान वांकोस अपने दृष्टिकोण के प्रति बहुत लापरवाह थे। कप्तान वानकोस की टुकड़ी फंस गई है। हमने एक मोहरा दस्ते को खो दिया है और क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों का एक झुंड उच्च भूमि पर कब्जा कर रहा है। वे पूरे कवच में तलवार चलाने वालों की तरह हैं। जब हम करीब आने की कोशिश करते हैं तो वे हमारे जादूगरों को टुकड़ों में काट देते हैं। यदि हम क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों के गठन के माध्यम से एक रास्ता साफ़ नहीं करते हैं तो हम खुद को चुटकी में पा सकते हैं, क्योंकि क्रूर तलवार मृत्यु सेवक हमारी सेना के लिए बहुत कठिन हैं। कमांडर लोवर ने गंभीर रूप से कहा। जनरल फेना चुप हो गए। प्रारंभ में जनरल फेना कैप्टन वैंकोस के दस्ते को क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों पर ले जाने की योजना बना रहे थे, लेकिन उस व्यक्ति का मानना था कि जहर उनका सबसे बड़ा खतरा था, इसलिए वह जहरीली सुनहरी ममी को बाहर निकालने के लिए अवॉल गया था। मैं उनका ख्याल रखूँगा, जनरल फेना ने गहरी आवाज़ में कहा। बिल्कुल नहीं, यदि आप पहले से ही दूसरी प्रगति के दौरान अपनी ऊर्जा का उपयोग कर रहे हैं तो हम अपने अंतिम गंतव्य तक कैसे पहुँचेंगे? अन्य वाइस जनरल असहमति में चिल्लाए। जनरल फेना सेना का मुख्य कमांडर था और वह एक सुपर मैच भी थी। वर्तमान में पक्कीनी सिटी को भेजे जाने के लिए केवल तीन सुपर मैच उपलब्ध थे। उनमें से एक पक्कीनी शहर में निगरानी रख रहा था। एक अन्य मुख्य सेना के पिरामिड के काफ़ी करीब होने के बाद अंतिम हमले की शुरुआत करने के लिए मैजिक एसोसिएशन की टुकड़ी का नेतृत्व करेगा। तीन सुपर मैचों को अपनी अपनी भूमिकाएँ पूरी करनी थीं। यदि किसी भी सुपर मैच को इतनी प्रारंभिक अवस्था में अपनी ऊर्जा खर्च करने की आवश्यकता होती है तो इसका मतलब होगा कि उन्हें योजना को उसी के अनुसार बदलना होगा, जिससे उनके लक्ष्यों को प्राप्त करना कठिन हो जाएगा। अब हमारे पास यही एकमात्र तरीका है, हम इसे बाद में बनाने की कोशिश करेंगे। मेरा आदेश भेजें, सभी को आगे बढ़ने के लिए कहें। हमें 20 मिनट में ऊँची ज़मीन लेनी चाहिए। जनरल फेना ने कहा। हाँ। सकारात्मक। ऊँचे स्थान पर एक दाना जो मरे हुए के संपर्क में आने पर खुद को उड़ाता रहता था, अपने दम पर दस से अधिक जहरीली सुनहरी ममियों का पीछा कर रहा था। जहरीली सुनहरी ममी ऊँची ज़मीन की ओर भागती रही, इसलिए हिंसक दाना लगातार पीछा करता रहा। जहरीली सुनहरी ममियों को स्थिर करने के लिए जायंट शैडो स्पाइक्स का उपयोग करने के बाद वह अंत में मरे हुए लोगों को मारने और उनके आत्मा अवशेषों को पुनः प्राप्त करने में सक्षम था। हो, बाकी कहा है, आदर्श मुड़े और महसूस किया कि मुनिंग शुए, जियांग शॉक्सू, ए जियांगटू, नान्यू और अन्य चले गए थे। उसके पीछे जहरीली सुनहरी ममी की संख्या भी काफ़ी कम हो गई थी। क्या मैं गलत रास्ते पर चला गया? आदर्श कुटिलता से मुस्कुराया। यह सब एक जहरीली सुनहरी ममी के कारण हुआ जो उससे दूर भागती रही।
आदर्श ने कभी किसी मरे को इतना सक्षम नहीं देखा था जितना वह भाग सके। इसका शिकार करने में उसे काफ़ी समय लगा। यहाँ तक कि वह रास्ते से भटक कर खत्म हो गया। जैसे ही आदर्श उसी रास्ते से वापस जाने वाले थे, उन्होंने अचानक मानवाकार के मरे हुए देखे, जो ऐसा लग रहा था जैसे वे पास के एक विशाल शिलाखंड के पीछे से काले रंग में पूरी तरह से ढके हुए हों। मरे हुए पिच ब्लैक थे, जिसमें उनकी त्वचा और उनके द्वारा पहने हुए कवच शामिल थे। यहाँ तक कि उनके हाथ में जो तलवारें थीं वे भी काली थीं। केवल उनकी आँखों में एक भयानक लाल चमक थी, एक मज़बूत जानलेवा इरादे के साथ। ये किस तरह के मरे हैं? मैंने कभी उनके जैसा कुछ नहीं देखा। वे वास्तव में कुछ उपयोगी लूट छोड़ सकते हैं, मरे की जानलेवा निगाहों से आदर्श तुरंत उत्तेजित हो गया। तलवारबाजों जैसा दिखने वाला पिच ब्लैक अंडर एक अजीब तरीके से आगे बढ़ा। उनकी गति अप्रत्याशित थी, फिर भी वह भूत की तरह ज़मीन के ऊपर नहीं, बल्कि प्रभावशाली शक्ति के साथ मंडरा रही थी। एक आदर्श के पास आया और एक क्रॉस के आकार में आगे खिसक गया। तेज काली तलवारें एक बर्फीले प्रकाश को प्रतिबिंबित करती हैं, क्योंकि वे जीव द्वारा बनाए गए थे। आदर्श ने तुरंत अपनी मुट्ठी आगे फेंक दी जब उसने जीव को हमला करते देखा, हिंसा से हिंसा को वश में करने की कोशिश कर रहा था। जैसे ही आदर्श की मुट्ठी हवा में आगे बढ़ी, बिजली बेतहाशा झिलमिलाने लगी। कियांजुन द्वारा उत्पन्न दुर्जय बिजली अंधेरे स्लैश के शॉकवेव में दुर्घटनाग्रस्त हो गई। काली तलवार की रोशनी को बिजली ने खा लिया। बिजली के आर्क्स ने क्रूर तलवार डेथ सर्वेंट को घेर लिया। मुक्के की ताकत ने उसे उड़ते हुए खटखटाया, इससे पहले कि वह अंततः उस शिलाखंड से टकराया जिससे वह प्रकट हुआ। हम मुझे क्रूर बल से अभिभूत करने की कोशिश कर रहा है, आदर्श ने तिरस्कारपूर्वक उस जीव को घूरते हुए कहा, जो शिलाखंड में फिसल गया था। बिजली के चाप भी काफ़ी शक्तिशाली थे। जीव के उसमें घुसने के बाद बोल्डर धीरे धीरे टूटकर अलग हो गया। जैसा कि आदर्श वर्तमान में एक ढलान पर खड़ा था, उसकी दृष्टि मूल रूप से बोल्डर द्वारा अवरुद्ध हो गई। बोल्डर के टूटने के बाद आदर्श को पता चला कि वह अनजाने में पहाड़ी की चोटी पर आ गया था। हालाँकि वह हांफने लगा जब उसने पचास से अधिक पिच ब्लैक मरे को पहाड़ी पर बिखरा हुआ देखा। उन सभी के हाथ में काली तलवारें थीं और भयानक रक्तरंजित आँखें थीं। ये क्रूर तलवार मृत्यु सेवक हरीली सुनहरी ममी से कहीं अधिक शक्तिशाली थे। यहाँ तक कि आदर्श ने जिस जीव को मुक्के से उड़ाकर भेजा था, वह भी तुरंत नहीं मरा। आदर्श की बिजली की मुट्ठी से बचने में सक्षम कई योद्धा स्तर के जीव नहीं थे। पवित्र बकवास, मैंने मधुमक्खी का छत्ता बनाया है। आदर्श का चेहरा विकृत। आदर्श ने शुरू में सोचा था कि वह केवल लड़ाई में एक छोटे से मालिक दुश्मन से टकरा गया था, क्योंकि इसकी पिचकाली उपस्थिति बाकी छिपे हुए दिखने वाले मरे हुए लोगों की तुलना में बहुत अधिक महान लग रही थी। हालाँकि अगर आदर्श को पता होता कि पहाड़ी पर उनमें से पचास से अधिक लोग हैं तो निश्चित रूप से वह उनके साथ लड़ाई करने की जहमत नहीं उठाता। स्पष्ट रूप से अब चलने में बहुत देर हो चुकी थी। आदर्श को लगा जैसे उसे पचास से अधिक हाथों से मजबूती से पकड़ा जा रहा है।
यहाँ तक कि उनके शरीर को हिलाना भी अविश्वसनीय रूप से कठिन था। पहला क्रूर स्वॉर्ड डेथ सर्वेंट बोल्डर के मलबे से उठा और एक अप्रिय आवाज़ निकाली, जैसे कंकाल का जबड़ा चटक रहा हो। भले ही आदर्श मरे की भाषा नहीं समझ सके, लेकिन वह जानता था कि प्राणी मूल रूप से कहने की कोशिश कर रहा था, भाइयों, वह मुझे धमका रहा था, चलो उसे टुकड़ों में काट लें। तारों की झिलमिलाहट की तरह अनगिनत स्लैश उसकी दिशा में तेज़ी से आए। कुछ सीधे थे जबकि अन्य ने लंबवत और क्षैतिज रूप से अर्धचंद्राकार का आकार ले लिया। आदर्श ने तुरंत अपने शरीर में एक दर्द महसूस किया जैसे ही ब्लैक स्नेक आर्मर ने स्लैश लिया। धिक्कार है, मैं तुम्हें एक बार में मुझसे लड़ने की हिम्मत करता हूँ। आदर्श बुरी तरह से आसपास के क्रूर तलवार मौत सेवकों से मुक्त तोड़ने की कोशिश की। आदर्श के एक छोर से दूसरे छोर तक भागते ही क्षेत्र अचानक चौंकाने वाले निशानों और दरारों से भर गया। यदि यह स्पेस एलिमेंट टाइम स्टेसिस के लिए आने वाले हमलों को चकमा देने के लिए कुछ अतिरिक्त समय नहीं खरीदता तो ब्लैक स्नेक आर्मर पूरी तरह से नष्ट हो जाता। स्लैश के छायादार अर्धचंद्राकार एक तेज हवा की तरह आगे बढ़े, एक ही झटके में संयुक्त हो गए और आदर्श की पिचकाली आकृति पर चोट की। शक्तिशाली प्रभाव से आदर्श का फिगर टुकड़ों में बंट गया। हमलों की पहली लहर के बाद हवा ने टुकड़ों को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ दिया। जब उन्होंने देखा कि उनके दुश्मन का सफाया हो गया है तो क्रूर तलवार मृत्यु सेवक अंत में अपनी पटरियों पर रुक गए। उन्हें पता ही नहीं था, एक अदृश्य काली लहर उनमें बुनी गई थी और उनके पीछे दिखाई दी थी। हमारे ऋण का निपटान करने का समय आदर्श की आवाज़ अचानक प्रकट हुई जब वह क्रूर तलवार मौत सेवक के पास गया जो पहले से ही घायल था। आदर्श ने चांदी के समचतुर्भुज को बुलाते हुए अपना हाथ फेंका। अविश्वसनीय दबाव क्षेत्र पर उतरा। समय पर प्रतिक्रिया करने से पहले क्रूर तलवार मृत्यु सेवक को संपीड़न बल द्वारा कुचल दिया गया था। अन्य क्रूर तलवार मृत्यु सेवक तुरंत घूम गए और जब उन्हें पता चला कि मानव अभी भी जीवित है तो वे क्रोधित हो गए। इतना ही नहीं, वह उनके पीछे छिपकर उनके एक साथी को मारने में कामयाब रहा। क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों ने जिस लक्ष्य को अपने स्लैश के साथ टुकड़ों में फाड़ दिया, वह केवल डार्क नोबल मेंटल द्वारा छोड़ा गया एक छाया क्लोन था। यह शैडो स्पेल फ्लीइंग शैडो का उच्चतम स्तर था। डार्क नोबल मेंटल के शैडो मंत्रों को मज़बूत करने के अनूठे प्रभावों के बिना आदर्श कभी भी शैडो डिकॉय को बुलाने में सक्षम नहीं होंगे। एक असली इंसान और एक शैडो डिकॉय के बीच अंतर बताना बहुत मुश्किल था। यहाँ तक कि ब्लैक सी ड्रेक को भी एक शैडो डिकॉय ने धोखा दिया था, जिससे आदर्श को एक लाभप्रद स्थिति हासिल करने में मदद मिली। क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों की इंद्रियाँ ब्लैक सी ड्रेक से कमज़ोर थीं, इसलिए यह संभावना नहीं थी कि वे आदर्श की छाया डिकॉय और खुद के बीच अंतर कर सकते थे। यहाँ आ जाएँ, आदर्श पकड़ा। इल्यूजनरी पंजा ने क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों में से एक को जबरन खींच लिया। क्रूर तलवार मृत्यु सेवक ने काफ़ी तेज़ी से प्रतिक्रिया व्यक्त की। जब इसे निशाना बनाया जा रहा था तब भी यह घबराया नहीं। इसके बजाय उसने आदर्श के सिर पर वार करने के मौके का फ़ायदा उठाया। तुम जाओ, आदर्श ने क्रूर तलवार मृत्यु सेवक के चेहरे पर नौ उग्र ड्रैगन के साथ एक जलती हुई मुट्ठी फेंकी। आग की लपटें आगे निकल गईं, उसके पीछे उग्र ड्रैगन थे। क्रूर तलवार डेथ सर्वेंट को उड़ते हुए खटखटाया गया, उसके कुछ साथियों को बॉलिंग पिन की तरह घसीटते हुए। क्रूर तलवार मृत्यु सेवक अत्यंत तेज थे।
आदर्श केवल काली परछाइयों को तेज़ी से पहाड़ी के पार जाते हुए देख सकता था। प्राणी वास्तव में एक टीम के रूप में काम करना जानते थे। यह देखना काफ़ी दुर्लभ था, खासकर तब जब ज़्यादातर मरे हुए लोग बुद्धिहीन थे। रास्ते का नेतृत्व करने वाले दस क्रूर तलवार मृत्यु सेवक आदर्श को अपनी तेज़ी से चलती छाया के साथ भ्रमित करने की कोशिश कर रहे थे, जबकि पीछे चल रहे बीस क्रूर तलवार मृत्यु सेवक वास्तविक थे, जिन्हें आदर्श को बाहर निकालने के लिए नामित किया गया था। यदि वे आदर्श को एक घातक झटका देने में विफल रहे तो पहले दस क्रूर तलवार मृत्यु सेवक तुरंत आदर्श की कमजोरियों को निशाना बनाने के अवसर का लाभ उठाएँगे। आदर्श को यह स्वीकार करना पड़ा कि ये मरे हुए सबसे मरे हुए लोगों की तुलना में बहुत अधिक चतुर थे जो उसने पहले लड़े थे। ऐसा लगा जैसे वह अच्छी तरह से प्रशिक्षित हत्यारों के झुंड के खिलाफ था। इतना समय बिताने के बाद उसने केवल एक को मार डाला और एक को अपंग बना दिया। आओ, तुम गंभीरता से मत सोचो कि मैं तुमसे डरता हूँ। आदर्श जानता था कि भागना कोई विकल्प नहीं था, इस प्रकार वह निर्णायक रूप से क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों के खिलाफ चला गया। एक स्काई फ्लेम अंत्येष्टि की लपटें पूरे स्थान पर फैल गईं, इसे आग के सागर में बदल दिया। जंगली बिजली के झटके शानदार तरीके से दिखाई देते और ज़मीन पर गिरते रहे। कुछ क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों के बगल में उतरे, अन्य सही निशाने पर उतरे। आदर्श शुरू में केवल उस डोमेन का उपयोग करने की योजना बना रहे थे, जिसमें उन्होंने महारत हासिल की थी, उनवायक्स शासन। हालाँकि जब उन्हें याद आया कि डोमेन ने किसी भी छाया प्रकार के प्राणी को उसके भीतर मज़बूत बना दिया है तो उसने तुरंत इसके खिलाफ फैसला किया। उनवाइक्स शासन अधिक से अधिक उसके शैडो मंत्र को थोड़ा मज़बूत करेगा, लेकिन यह केवल उसकी मृत्यु को तेज करेगा यदि छाया हत्यारों को अचानक एक महान शौकीन दिया जाए। भले ही अनवायक्स शासन काफ़ी शक्तिशाली था, अन्य वास्तविक डोमेन की तुलना में इसका मुख्य अंतर यह था कि यह दोस्त और दुश्मन के बीच अंतर करने में असमर्थ था। स्काई फ्लेम फ्यूनरल। यह ऐसा था जैसे मौत की शानदार आतिशबाजी आसमान में खिले हुए फूल की तरह फट गई हो। शाखाओं में बंटी छोटी छोटी चिंगारी गायब नहीं हुई, नहीं वे ज़मीन पर उतरते समय बुझ गईं, बल्कि आग की लपटों के एक मज़बूत समुद्र में मिल गईं, जिससे जगह में आग लग गई। क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों पर भयंकर लपटें भड़क उठीं। उनमें से दो जो पहले से ही घायल थे, समय पर आग की लपटों के समुद्र से बचने में असमर्थ थे। वे जल्द ही काली हड्डी की धूल के ढेर में जल गए। दो अन्य क्रूर तलवार मौत सेवकों को बाहर निकालने के बाद आदर्श पहले से ही थोड़ा थका हुआ महसूस कर रहा था। क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों में से प्रत्येक से निपटने के लिए बेहद मुश्किल था। अब भी उसने कुल सात ही मारे थे। उसके शरीर पर घाव और चोट के निशान धीरे धीरे बढ़ते गए। सबसे महत्वपूर्ण बात, ब्लैक स्नेक आर्मर लगभग अपनी सीमा पर था। यदि उसने जादू के अयस्कों से अपनी ऊर्जा की भरपाई नहीं की तो वह इसका उपयोग नहीं कर पाएगा। हड्डी की धूल अचानक आदर्श ने आग की लपटों के बीच एक अजीब झिलमिलाहट उत्सर्जित करने वाली काली हड्डी की धूल की खोज की। यह कुछ भी असामान्य नहीं था। आदर्श बल्कि अवाक था। उसे किसी भी क्रूर तलवार मृत्यु सेवक को याद नहीं था जिसे उसने उसी प्रतिक्रिया को दिखाते हुए मार डाला था। वे या तो काले धुएँ के गुबार में गायब हो गए या काली राख के ढेर में उनकी आत्मा के योद्धास्तर के आत्मा अवशेषों में बदल जाने के बाद और कुछ नहीं।
क्या यह एक दुर्लभ हड्डी हो सकती है? आदर्श को अचानक कुछ एहसास हुआ। उनका चेहरा खुशी से भर गया। एक आत्मा सार के अलावा एक राक्षस प्राणी से सबसे मूल्यवान लूट दुर्लभ हड्डियाँ थीं, उसके बाद दुर्लभ त्वचा, दुर्लभ पंजे, दुर्लभ तराजू इत्यादि। जिस क्रूर तलवार मृत्यु सेवक को उसने अभी अभी मारा था, उसने काले जादू की एक मज़बूत उपस्थिति के साथ एक दुर्लभ हड्डी गिरा दी थी। वह इसे पूरी तरह से डार्क टाइप मैजिक इक्विपमेंट या आर्मर के साथ मर्ज कर सकता था। आखिरकार आग की लपटों से भस्म होने से पहले आदर्श ने क्रूर तलवार मौत सेवक की लाश को जल्दी से निकाल लिया। दुर्लभ हड्डी की कीमत 40 से 50 मिलियन के बीच होने की संभावना थी और सहारा रेगिस्तान में बचाव अभियान से अर्जित 50 मिलियन के साथ इसका मतलब था कि उसने कुल मिलाकर 100 मिलियन कमाए थे। एक बार जब वे यहाँ पिरामिड में अपना काम पूरा कर लेंगे तो उन्हें सलाहकारों से भी संसाधन प्राप्त होंगे। संसाधनों की कुल राशि 100 मिलियन से अधिक होगी, जिसका अर्थ है कि वह एक डोमेन के साथ स्वयं को सोलग्रेड लाइटनिंग सीड हासिल करने से केवल एक छोटा कदम दूर था। इस विचार पर आदर्श की आँखें जोश से जल उठीं। ये क्रूर तलवार मृत्यु सेवक मरे हुए लोगों के बीच एक दुर्लभ प्रजाति रहे होंगे। यदि दुर्लभ हड्डी के अलावा कुछ और लूट होती तो यहाँ उसका प्रयास व्यर्थ नहीं जाता। हालाँकि यह संभावना नहीं थी कि वह अपनी वर्तमान ताकत के साथ 40 से अधिक क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों को बाहर निकाल सके। आदर्श ने जितने लोगों को मारने का फैसला किया था और समय आने पर भाग जाने का फैसला किया था। क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों को बहुत गुस्सा आया। मरे हुओं में वे कुलीन शूरवीर थे, फिर भी एक क्षुद्र, कुरूप मानव द्वारा उन्हें सारंगी की तरह बजाया जा रहा था। अगर पिरामिड में स्वॉर्ड मास्टर क्लाउड को पता चला कि क्या हुआ है तो उन्हें कड़ी सजा दी जाएगी। क्रूर तलवार मृत्यु सेवक पाँच दस्तों में विभाजित हो गए, प्रत्येक दस्ते ठीक उसी संरचना में खड़े थे। क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों का पहला दस्ता लक्ष्य को भेदने के लिए आगे बढ़ा। तलवार के गहरे रंग के फूल तेज़ी से आदर्श के पास पहुँचे, जिससे वह पीछे हटने को मजबूर हो गया। उसने पहाड़ी पर बोल्डर को कवर के रूप में इस्तेमाल करने की कोशिश की, लेकिन उसके आश्चर्य के लिए हमले के संपर्क में आते ही बोल्डर टुकड़े टुकड़े हो गए। तलवार का एक फूल आदर्श के कंधे के पास से गुजरा और उस पर गहरा घाव कर दिया। डार्क एनर्जी कट में घुस गई, यहाँ तक कि उससे बहने वाला खून भी काला हो गया। आदर्श जानता था कि डार्क एनर्जी से होने वाली चोटों का इलाज करना काफ़ी मुश्किल था। उन्हें पहले भी इसी तरह के छह कट लग चुके थे। सौभाग्य से उसके पास छाया तत्व था, जो अंधेरे ऊर्जा को उसके शरीर में और फैलने से रोकने में सक्षम था। अन्यथा, घातक ऊर्जा कुछ ही समय में उसके अंगों को नष्ट कर देती। रैपिड स्लैश ने मौत की मज़बूत उपस्थिति के साथ एक तलवार का पैटर्न बनाया। आदर्श को पीछे हटना जारी रखने के लिए मजबूर किया गया और अंतः पहाड़ी के किनारे पर पहुँच गया। आदर्श पूरे शरीर में चोटों से दर्द में था। उसकी हरकतों में अब पहले जैसी फुर्ती नहीं रही। इस दर पर उसकी कास्टिंग की गति भी प्रभावित होगी, जो उसकी लड़ने की क्षमता को बहुत कमज़ोर कर देगी। क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों को अपने पास आते देखकर आदर्श वैसे ही हार मानने को तैयार नहीं था, क्योंकि अगर वह उन सभी को खत्म कर देता तो वह एक अच्छा लाभ कमा रहा होता। दुर्भाग्य से वह मुश्किल से उनके हमलों से अपना बचाव कर सका। वह अधिक से अधिक केवल कुछ और क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों को मार सकता था, और इससे अधिक कुछ भी मूल रूप से असंभव था। यह मेरे लिए अपना रन बनाने का समय है।
नहीं तो मैं वास्तव में यहाँ मर सकता हूँ, आदर्श ने महसूस किया कि वह अब मरे हुए को नहीं ले सकता। वह अभी भी पीछे चल रहा था। जब वह किनारे पर पहुँचा तो उसे लगा कि अब कदम उठाने का समय आ गया है। वह एक पड़ाव पर आया और सीधे क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों को घूरने लगा। क्रूर तलवार मृत्यु सेवक काफ़ी बुद्धिमान थे। जब उन्होंने मनुष्य को रुकते हुए देखा तो वे पूरी तरह से भ्रमित हो गए, क्योंकि चालाक मानव ऐसा नहीं लग रहा था कि वह बिना लड़े ही नीचे गिर जाएगा। शुल्क, हमला करो, आगे बढ़ो। हम लगभग शीर्ष पर हैं, हम इसे बनाने जा रहे हैं। सैनिकों, यह केवल दुश्मनों का अंतिम गुच्छा बचा है। आदर्श उसके पीछे ढलान से आ रही आवाज़ें सुनी। जल्द ही आवाज़ें गगनभेदी थीं और मंत्रों की जोरदार धमाकों के साथ थीं। आवाज़ें हमेशा चारों ओर थीं, क्योंकि मनुष्यों और मरे हुओं के बीच लड़ाई अभी भी जारी थी। हालाँकि क्रूर तलवार मृत्यु सेवक आदर्श के साथ इतने व्यस्त थे कि उन्होंने धीरे धीरे उन मनुष्यों की चीखों को नजरअंदाज कर दिया जो धीरे धीरे उनके पास आ रही थीं। मानव सेना बिना उन्हें जाने पहले ही तलहटी तक पहुँच चुकी थी। सेना ने पहाड़ी पर चढ़ाई की। उनमें से ज्यादातर ने मिस्र की सेना की युद्ध कौशल की वर्दी पहनी हुई थी। ललाट दस्ते एक शक्तिशाली हवा द्वारा संचालित ज्वार की तरह पहुँचे। उनमें से लगभग 200 थे, सभी एक ही समय में पहाड़ी की चोटी पर आ रहे थे। सुनो, यह केवल हमारी दूसरी मंजिल है। यदि जनरल फेना को पहले से ही शामिल होना है तो पिरामिड की यात्रा का दूसरा भाग और भी कठिन होने वाला है। याद रखें कि आपके प्रियजन आपके ठीक पीछे हैं। पीछे हटने का सीधा सा मतलब है कि उन्हें इन गंदी मरे के मुँह में धकेलना। मेरे साथ चार्ज करो, हमें इन क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों के माध्यम से एक रास्ता साफ करना चाहिए। कप्तान लोवर ने निडर जादूगरों की एक टीम का नेतृत्व किया और शीर्ष पर पहुँचे। वे जानते थे कि पहाड़ी की चोटी पर जहरीली सुनहरी ममियों से भी कठोर निर्मम तलवार मृत्यु सेवकों का एक समूह था। ये मरे अपने लक्ष्य को सचेत किए बिना मारने में सक्षम थे, फिर भी अगर वे अब पीछे हट गए तो वे अपने दल के लिए एक अपमान होंगे। न केवल वे शहर की रक्षा करने की कोशिश कर रहे थे, बल्कि वे अपने मिशन को भी पूरा करना चाहते थे, ताकि सभी मिस्रवासियों को पता चल सके कि कैप्टन लोअर के नेतृत्व में उनकी टुकड़ी सबसे बहादुर, सबसे निडर दस्ते थी। उन्हें टुकड़ी का हिस्सा बनने के लिए सम्मानित किया गया, एक ऐसी टुकड़ी जिसके लिए कई युवतियों ने खुशी मनाई। उत्कृष्ट मनोबल के साथ सैनिक आगे बढ़े। आदर्श पहाड़ी की चोटी पर एक चौड़ी मुस्कुराहट के साथ खड़ा था। उसकी गहरी भूरी आँखों ने क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों को एक चुनौतीपूर्ण रूप दिया और कहा, तुम अकेले नहीं हो जिसके दोस्त हैं। मेरा बैकअप आ गया है। यह स्पष्ट था कि आदर्श को अब भागने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि सेना आ चुकी थी। कप्तान लोवर, पहाड़ी पर कोई है। कोई व्यक्ति। अजीब बात है, क्या एक शक्तिशाली जादूगर ने आगे बढ़कर हमारे लिए रास्ता साफ किया? कप्तान, वह चीनी राष्ट्रीय टीम का सदस्य लगता है। वह अकेले क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों के खिलाफ लड़ रहा था और उनमें से सात को पहले ही मार चुका है।
मेरा मानना है कि आप जनरल फेना से संपर्क कर सकते हैं और उन्हें बाकी सेना को यहाँ लाने दें। क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों के माध्यम से उसने पहले ही एक रास्ता साफ कर दिया है, एक दाना जो स्थिति को आगे बढ़ाने के लिए गया था, ने रिपोर्ट किया। स्काउट मैच में आमतौर पर छाया और पवन तत्व दोनों होते थे। वे मुख्य सेना से आगे चले गए और मुख्य सेना के आने से पहले इलाके, स्थिति और राक्षसों की स्थिति की जांच करेंगे। स्काउट दाना काफी समय से पहाड़ी की चोटी पर था। वह शुरू से ही आदर्श को क्रूर तलवार मौत सेवकों से भिड़ते हुए देख रहा था। यदि स्काउट दाना एक क्रूर तलवार मृत्यु सेवक के खिलाफ स्थापित किया गया था तो उसे केवल सेकंड में टुकड़ों में काट दिया जाएगा। अकेले क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों के पूरे समूह को लेने में सक्षम होने दें। आपने अभी अभी क्या कहा? वह उनमें से सात को पहले ही मार चुका है। कैप्टन लोवर ने चौंक कर पूछा। क्रूर तलवार मृत्यु सेवक पिरामिड के अंदर से मरे नहीं थे। पिरामिड के अंदर से हर मरे हुए अविश्वसनीय रूप से मजबूत थे। यदि एक पिरामिड को एक महल के रूप में देखा जाता है तो क्रूर तलवार मृत्यु सेवक महल में गश्त करने वाले रक्षक होंगे। वे कुछ भी नहीं थे कि जंगल में घूमने वाले मरे की तुलना की जा सके। आमतौर पर क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों के माध्यम से एक रास्ता साफ करने के लिए एक स्क्वाड्रन के आधे हिस्से का बलिदान करना आवश्यक था। इस प्रकार कप्तान लोवर जिस टुकड़ी का नेतृत्व कर रहे थे, वह मूल रूप से एक आत्मघाती दस्ता था। लेकिन अब चीन का एक दाना मरे हुओं के माध्यम से एक रास्ता साफ करने में कामयाब रहा, भले ही उन्हें एक ही लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आमतौर पर एक पूरी टुकड़ी की आवश्यकता होती थी। जनरल जनरल फेना, रास्ता साफ है, लोवर ने स्थिति की रिपोर्ट करना जारी रखा, भले ही वह बहुत चकित था। दूसरी ओर जनरल फेना भी हैरान रह गए। क्या टुकड़ी ने बहुत पहले ही मुख्य सेना नहीं छोड़ दी थी? उन्होंने पहले ही रास्ता कैसे साफ कर लिया? ठीक है। क्या आपने जहरीली सुनहरी ममियों की देखभाल के लिए चीनी राष्ट्रीय टीम नहीं भेजी? ऐसा लगता है जैसे उनका कोई सदस्य खो गया हो। वह पहाड़ी पर चढ़ गया और इसके बजाय क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों से लड़े और उनमें से सात को पहले ही मार चुका है, लोवर ने ईमानदारी से समझाया। फिर भी लोवर को लगा कि उसकी बातें बिल्कुल हास्यास्पद लग रही थीं, लेकिन वह वास्तव में सच कह रहा था। लोवर ने अभी अभी आदर्श से पूछा था कि वह वहां क्यों है और छात्र ने कहा कि वह रास्ता भटक गया है। लोवर ने अपना वाक्य पूरा करने के बाद दूसरे छोर को शांत होते हुए स्पष्ट रूप से महसूस किया। भारी सांसें बता रही थीं कि जनरल फेना भी इस खबर को हजम करने की पूरी कोशिश कर रहे थे। एक क्षण बाद जनरल फेना ने अंत में कहा, मम्मा समझ गया। हालांकि लोवर बता सकता था कि जनरल फेना खुद नहीं हो रहा था। उसे भी जटिल भावनाएं रही होंगी। चीनी टीम के पास इतना अनुशासनहीन सदस्य क्यों था, इतनी बेहुदा ताकत के साथ? मुख्य सेना आगे बढ़ी। यदि क्रूर तलवार मृत्यु सेवक आदर्श से नहीं लड़ रहे होते तो वे काफी संख्या में सैनिकों को मोहरा दस्ते में निकाल लेते, जिससे मुख्य सेना को बड़ा झटका लगता। हालांकि जब आदर्श ने बैटल मैच के साथ टीम बनाई तो लड़ाई तुरंत एक तरफा हो गई। चालीस से अधिक क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों का एक समूह लड़ने के लिए काफी डराने वाला था। यह हजारों की संख्या में मरे हुए लोगों के एक पैकेट जितना मजबूत था। हालांकि मुख्य सेना अभी भी क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों का सफाया करने में कामयाब रही। उच्च भूमि को सुरक्षित करने के बाद संबंधित जादूगर रक्षात्मक अवरोध स्थापित करने के लिए आगे बढ़े।
बाधा मरे को अपने क्षेत्र में घुसपैठ करने से रोकने में सक्षम थी। एक बार जब उन्होंने अवरोध स्थापित कर लिया तो इसका मतलब था कि उन्होंने मरे के खिलाफ युद्ध में थोड़ी सी झड़प जीत ली थी। रिपोर्ट जहरीली सुनहरी ममी का सफाया हो गया है। कप्तान वैंकोस सेना के साथ फिर से इकट्ठा हो गया है, उनके हताहत। एक स्काउट दाना आया और जनरल फेना से कहा, वैंकोस की रैंक को हटा दें, वह अब कप्तान नहीं है, जनरल फेना ने ठंडेपन से कहा। कप्तान वांकोस ने बैरियर में घायल सैनिकों के एक झुंड का नेतृत्व किया। वह सड़े हुए घावों से ढका हुआ था और ऐसा लग रहा था कि उसकी हालत काफी खराब है। मुझे आपके निर्णय पर कोई आपत्ति नहीं थी। मैं बिना रैंक का सैनिक बनने को तैयार हूं, कैप्टन वांकोस घुटने के बल गिरे और बोले। आप बहुत जिद्दी थे, आपके कार्यों से पूरी सेना की जान जा सकती थी। आपको राहत मिलनी चाहिए कि जिन छात्रों को आपने कम आंका, वे हमारी मदद के लिए आए। उनके बिना पहाड़ी को सुरक्षित करने के लिए हमें बड़ी क्षति का सामना करना पड़ता, जनरल फेना ने उसे फटकार लगाई। हाँ, उनके बिना मेरे लोग आसपास की जहरीली सुनहरी ममी में भी फंस जाते। मैं आभारी हूं कि वे हमारी मदद करने को तैयार थे और जहरीली सुनहरी ममी को बाहर निकालने में हमारी मदद की। मुझे इतना घमंडी और जिद्दी नहीं होना चाहिए था, वांकोस ने कहा। मैं उसका जिक्र नहीं कर रहा था, जनरल फेन्ना ने गुस्से का इशारा करते हुए कहा। वांकोस भ्रमित था। वह और किस बात का जिक्र कर सकती है? कैप्टन लोवर ने तुरंत वानकोस के कान में फुसफुसाते हुए बताया कि कैसे आदर्श ने क्रूर तलवार मौत सेवकों को अपने दम पर ले लिया। वांकोस का चेहरा सुनकर अविश्वास से भर गया। एक अकेला व्यक्ति। वह अकेले पहाड़ी पर गया और सात क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों को मार डाला। युवा छात्र ने कुछ ऐसा हासिल किया था जो संभवतः उसकी पूरी टुकड़ी भी हासिल नहीं कर सकती थी। वास्तव में वैंकोस ने कभी भी उन छात्रों के समूह के साथ गंभीरता से व्यवहार नहीं किया था जो केवल अपने स्कूलों में शांति से रहते थे, लेकिन अब उसे एहसास हुआ कि वह कितना गलत था। ये छात्र सैनिकों के एक कुलीन दस्ते की तरह मजबूत थे। सेना में रहो, यह युद्ध है, कोई भी स्वार्थी मकसद केवल सेना पर कयामत लाने वाला है। उसे याद रखो, जनरल फेना बोले। वांकोस ने अपना सिर नीचे कर लिया था। उसने एक शब्द कहने की हिम्मत नहीं की। सैनिकों का नया जत्था रास्ते में है और पार्थेनन मंदिर के जादूगर भी उनके साथ आएंगे। वैनकोस, आप और आपके आदमी हर कीमत पर उनकी रक्षा करेंगे, भले ही इसके लिए आपको अपने जीवन का बलिदान देना पड़े। आप उन्हें कोई नुकसान नहीं होने देंगे, क्या आप समझते हैं? सकारात्मक, वांकोस ने सख्ती से कहा। पार्थेनन मंदिर के जादूगर हीलिंग एलिमेंट की परियों की तरह थे। वे एक सेना की अपूरणीय आत्मा थे, क्योंकि उनकी मदद से हताहतों की संख्या बहुत कम हो जाएगी और कई सैनिकों के जीवन को संरक्षित किया जा सकेगा। उन्हें जो जीत हासिल करनी थी, उसके अलावा इस दुनिया में जिंदा रहने से ज्यादा जरूरी क्या था? शिविर स्थापित करने के बाद अद्वितीय बाधा मरे को कुछ हद तक आक्रामक होने से रोकने में सक्षम थी। बैरियर ऊपर होने से दूरी में मरे हुए लोगों के उनकी ओर इकट्ठा होने की संभावना कम थी, जिससे मुख्य सेना को जल्द ही दूसरे शिविर में बसने की अनुमति मिली। हर कोई दिन के लिए आराम करेगा ताकि जादूगर अपनी ऊर्जा भर सकें।
इस बीच वे उन लोगों का भी इलाज कर सकते थे जो गंभीर रूप से घायल थे या उन्हें वापस शहर ले जा सकते थे। अगली सुबह उनका सुदृढ़ीकरण आ गया था, जिसमें महत्वपूर्ण लोगों का एक समूह पार्थेनन मंदिर के मागा शामिल थे। इन जादूगरों ने दुनिया के सबसे मज़बूत हीलिंग मंत्रों में महारत हासिल की थी। वे शक्तिशाली थे, फिर भी बेहद कमज़ोर थे, इसलिए उन्हें सुरक्षा के लिए बहुत से लोगों की ज़रूरत थी। जब पार्थेनन मंदिर के मागा पहुँचे तो आदर्श भी शिनक्सिया को देखकर हैरान रह गए। आखिरकार शिनक्सिया को अपने पैरों की वजह से चलने फिरने में परेशानी होती थी। गंदी लड़ाई उसके लिए बहुत घातक थी। आदर्श को समझ नहीं आया कि पार्थेनॉन मंदिर ने उसे लड़ाई में शामिल होने क्यों दिया। मुख्य सेना के साथ फिर से इकट्ठा होने के बाद सुदृढ़ीकरण जल्द ही तीसरे गंतव्य के लिए रवाना हो गया। यह पिरामिड के 10 किलोमीटर के दायरे में था। वे तीसरे गंतव्य को काफ़ी आसानी से सुरक्षित करने में सक्षम थे। हालाँकि जब बैरियर लगाया गया और लोगों को पहाड़ी पर इकट्ठा होने के लिए कहा गया तो उनके दिल में एक बेचैनी छा गई। ज्वार की तरह धीरे धीरे आगे बढ़ने का दृष्टिकोण केवल यात्रा के पहले भाग के लिए उपयुक्त था, क्योंकि वे शहर से बहुत दूर नहीं थे और न ही वे पहले मरे हुए क्षेत्र में बहुत दूर गए थे। हालाँकि यात्रा का दूसरा भाग मूल रूप से बिना वापसी का रास्ता था और सेना केवल तभी बच सकती थी जब वे युद्ध जीत गए। जैसे शेष यात्रा सबसे खतरनाक थी, क्योंकि वे कभी कभार खुद को मरे हुए लोगों से घिरा हुआ पाते थे। मैं वास्तव में याद नहीं करना चाहता कि यह कैसा था जब हम आखिरी बार एक पिरामिड मृगतृष्णा को बाहर निकालने के लिए झड़प पर गए थे। हम मूल रूप से पिरामिड तक पहुँचने के लिए अपने भाइयों की लाशों पर कदम रखते हुए आगे बढ़ रहे थे, फिर भी हम अंत में लगभग मिटा दिए गए। सौभाग्य से जनरल फेना ने समय रहते जलती हुई रोशनी को सक्रिय कर दिया और पिरामिड को नष्ट कर दिया। जब हम मरे नहीं के सागर में डूब गए तो यह नरक जैसा लगा। एक बूढ़े दाना ने आह भरी। क्या यात्रा का दूसरा भाग वास्तव में इतना भयानक है? झाओ मान्यन ने उस आदमी को सिगरेट देते हुए गंभीरता से पूछा। भयानक इसका वर्णन करने के लिए पर्याप्त नहीं है। हालाँकि वर्तमान पिरामिड का आकार उतना विशाल नहीं है जितना हम पहले सामना कर चुके हैं। इस बार मरे हुओं की सेना भी उतनी भारी नहीं है, इसलिए हमारे पास लड़ाई जीतने का एक अच्छा मौका होना चाहिए। बूढ़े जादूगर ने सिगरेट पीते हुए आँखें मूंद कर कहा। धुआँ उसके पीले चेहरे को घेरे हुए था। तो हमें पिरामिड तक पहुँचने के लिए किसी की ज़रूरत है? आदर्श ने पूछा। हाँ, जब समय आएगा, सेना उन लोगों को पिरामिड तक पहुँचने का एक उच्च मौका देगी जो जलती हुई रोशनी का उत्सर्जन करती है। इसे पिरामिड के नीचे रखने से इससे निकलने वाली रोशनी मृगतृष्णा को मिटा देगी और ये मरे तुरंत अपना विश्वास खो देंगे। पिरामिड के पास शक्तिशाली पूर्ववत होना चाहिए, जियांग यू ने पूछा। बेशक, लेकिन यह केवल एक मृगतृष्णा है। वास्तव में शक्तिशाली मरे केवल एक वास्तविक पिरामिड में मौजूद होते हैं, इसलिए उल्लेखनीय रूप से मज़बूत ममी दिखाई नहीं देंगी। यह कहा जा रहा है, हमें अभी भी एक प्रकार के मरे हुए की तलाश करनी है, बूढ़ा दाना, मुदिन ने कहा। किस तरह का मरे? क्रूर तलवार मृत्यु सेवक बूढ़े जादूगरनी ने गंभीर रूप से मरे हुए का नाम बताया। क्या वे वही नहीं हैं जिनसे मैं अपने दूसरे शिविर की पहाड़ी पर मिला था? आदर्श ने पूछा। बिल्कुल। आदर्श अवचेतन रूप से सिकोड़ी। क्रूर तलवार मृत्यु सेवक वास्तव में बहुत मज़बूत थे।
यहाँ तक कि वह उनमें से केवल सात ही निकाल सका। क्रूर तलवार मृत्यु सेवक एक पिरामिड के सबसे वफादार नौकर थे। उनकी संख्या बहुत अधिक है और वे बहुत अच्छी तरह से प्रशिक्षित हैं। चूँकि एक मृगतृष्णा द्वारा प्रक्षेपित पिरामिड वास्तविक चीज़ नहीं है, सबसे भयानक मरे नहीं दिखाई देंगे, लेकिन क्रूर तलवार मृत्यु सेवक सामान्य मरे की तुलना में बहुत पेचीदा हैं। हमारे अनुमान के आधार पर इस पिरामिड की रक्षा करने वाले लगभग 500 क्रूर तलवार मृत्यु सेवक हैं। उनकी तलवारें मूल रूप से मौत का मोर्चा बनाती हैं, जिसे पार करने में हमें परेशानी होने वाली है। बहुत से लोग मरने वाले हैं जब हम मृगतृष्णा तक पहुँचने के लिए क्रूर तलवार मृत्यु सेवकों की सेना पर काबू पाने की कोशिश करते हैं, बूढ़े सैनिक मुदीन ने आह भरी। पाँच सौ आदर्श का दिल डूब गया। यह उस संख्या का दस गुना था जो पहाड़ी की चोटी पर प्रकट हुई थी। यहाँ तक कि एक सुपर मैच भी एक बार में इतने सारे लोगों से लड़ने में सक्षम नहीं होगा। अगर एकमात्र मृगतृष्णा अपने चारों ओर इतने मरे हुए लोगों को बुला सकती है तो क्या वास्तविक पिरामिड बहुत बुरा नहीं है? क्या कोई पिरामिड के अंदर जाने में कामयाब रहा है? जियांग यू ने उत्सुकता से पूछा। पिरामिड के अंदर जाओ, बूढ़े जादूगर मुदीन ने घातक मुस्कान के साथ अपना सिर हिलाया। उन्होंने जनरल फेना की दिशा में नज़र डाली और कहा, ऐसा लगता है कि जनरल ने कुछ अद्भुत जादूगरों के साथ एक विशाल पिरामिड में प्रवेश किया है। जनरल ने इस बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बताया कि अंदर क्या है, उसने केवल इसे अंडरवर्ल्ड के रूप में वर्णित किया। उन्होंने कहा कि वे फिरौन वास्तव में अभी भी जीवित हैं। क्या यह सच है? फिरौन? मेरा मानना है कि जो कोई भी फिरौन से मिला है, वह मूल रूप से अंडरवर्ल्ड का हिस्सा बन गया है, इसलिए अब भी हम वास्तव में नहीं जानते हैं कि पिरामिड के अंदर फिरौन जीवित हैं या नहीं। हम पहले से ही फिरौन के सैनिकों से निपटने के लिए संघर्ष कर रहे हैं, मुदिन ने कहा। उन्होंने जिन फिरौन के सैनिकों का ज़िक्र किया, वे कोई और नहीं बल्कि क्रूर तलवार मृत्यु सेवक थे। यदि एक पिरामिड के अंदर एक वास्तविक फिरौन था तो उसकी शक्ति बिल्कुल ज़बरदस्त होनी चाहिए, विशेष रूप से प्राचीन काल से। वे पहले से ही उस जादू में महारत हासिल कर चुके थे, जो उनके जीवित रहते ही राष्ट्र पर शासन करने में सक्षम था, और यह उनके मरने के बाद ही मज़बूत होगा। किसके बारे में बोलते हुए, काहिरा में तीन सबसे बड़े पिरामिड। मुझे यकीन है कि अंदर कुछ मरे नहीं होंगे जो दुनिया को गिरा सकते हैं, जियांग यू काफ़ी उत्साहित लग रही थी। पिरामिड अच्छी तरह से जाने जाते थे कि वे कितने रहस्यमय और शक्तिशाली थे, और उनमें से कुख्यात गीजा पिरामिड भी निषिद्ध जादूगरों को चौंका देने के लिए पर्याप्त थे। मुझे नहीं पता कि गीजा पिरामिड के अंदर क्या है, लेकिन स्फिंक्स पहले से ही अपराजय है। अगर वह आदमी चाहे तो यह मूल रूप से काहिरा के लोगों को दुख और पीड़ा में डुबो सकता है। बूढ़ा दाना मुदीन बातूनी आदमी था। स्फिंक्स? आखिर वो है क्या चीज़? आदर्श ने पूछा। वह प्राणी जिसका सिर मनुष्य का और शरीर सिंह का है। यह पिरामिडों का रक्षक जानवर है, पूरे मिस्र में सबसे मज़बूत जीवित प्राणी है। पिरामिड अभी भी एक रहस्य क्यों है? इसका कारण यह है कि स्फिंक्स उनकी रक्षा कर रहा है।
अफवाहें कहती हैं कि जब स्फिंक्स दहाड़ेगा तो आसमान भी टूटकर गिर पड़ेगा। वृद्ध दाना मुदीन ने घोषणा की। आदर्श खाई। स्फिंक्स। जब उसने इसके बारे में सोचा तो उसे विश्वास हुआ कि जीव ब्लैक टोटेम स्नेक के स्तर का ही होना चाहिए। वह नहीं जानता था कि स्फिंक्स इस दुनिया में एक जीवित वस्तु है। विशाल पिरामिड के पास लेटे हुए विशाल जीव की कल्पना करना ही काफ़ी आश्चर्यजनक था। जब शाम हुई तो ताज़ा खून पूरे देश में फैल गया और आकाश के बदलते रंगों ने युद्ध की क्रूरता को चित्रित किया। मुख्य सेना ने पिरामिड पर हमला शुरू कर दिया था। चौथा शिविर अंतिम तस्लीम से पहले अंतिम शिविर था। यह उनके लिए पिरामिड तक पहुँचने के लिए निडरता से आगे बढ़ने का समय था। उनके पीछे जो खड़ा था वह अब उनका सुदृढ़ीकरण या उनका शहर नहीं था, लेकिन वे खुद को ढेर सारे मरे हुए लोगों से घिरा हुआ पाएँगे। आदर्श को पहले भी इसी तरह के अनुभव का सामना करना पड़ा था। यह प्राचीन राजधानी में था, जब मरे हुओं की सेना मानव सेना से कई गुना बड़ी थी। उस समय उनके पास काफ़ी कुछ सुपर मैच थे, लेकिन इस बार उनके पास केवल दो ही थे। पिछले पाँच किलोमीटर। यह मरे के उच्चतम घनत्व वाला खिंचाव था, और यहाँ मरे सबसे मज़बूत भी थे। डार्क अंडरड पूरे पीले बेसिन में फैल गया, और पिरामिड की मृगतृष्णा उनके ठीक केंद्र में थी। दस किलोमीटर के दायरे में आने वाले सभी मरे हुए लोग इस बात से अवगत थे कि मनुष्य अपने पवित्र पिरामिड के खिलाफ एक योजना बना रहे थे। मरे हुए स्थिति में जा रहे थे, एक विशाल जंगल की तरह, जो अपने जंगली चेहरों, टूटे हुए शरीरों, जहरीली गैसों को सड़ने और भूख से भरी आँखों के साथ क्षेत्र के हर इंच को कवर करता है। शुल्क। जैसे ही जनरल फेना ने कमान सौंपी, सुरक्षा की एक नीली रोशनी आसमान में उठी, जो सेना के लिए एक संकेत के रूप में काम कर रही थी। शुल्क। पिरामिड को नष्ट कर दो। सभी जय मिस्र। मरे को एक तरफ़ धकेलते हुए सेना एक भयंकर ज्वार में बदल गई। जादू की धमाकों और उनकी चमक ने शाम के आकाश को रोशन कर दिया, क्योंकि उनकी विनाशकारी आभा पूरे स्थान पर फैल गई। मरे हुए लोगों की भयानक चीखें ठंडी हवा की तरह पूरे इलाके में फैल गईं। उनका क्रोध और घृणा विशाल पर्वतों की तरह हर व्यक्ति के हृदय पर टूट रहे थे। वे निडर जीव थे, उनके दिमाग में केवल एक ही विचार था, इंसानों को चीर कर खा जाना। वह स्थान जीवित और मृत लोगों से पसरा हुआ था। मिट्टी ने खून की तेज गंध को सोख लिया। लड़ाई का पैमाना उस लड़ाई के समान था जो जापान में समुद्री किले में हुई थी, और यह शक्तिशाली, निडर जादूगरों के झुंड को प्रशिक्षित करने में मददगार थी। लड़ाई अर्दली से पूरी गड़बड़ी में चली गई। मरे हुओं से घिरे मनुष्य अब यह नहीं बता सकते थे कि पिरामिड कहाँ था। कई दस्तों ने पूरी तरह से अपना रास्ता खो दिया और केवल सहज रूप से मरे हुए लोगों से लड़ सकते थे। जनरल, हमने पश्चिम में सेना के साथ संपर्क खो दिया है, ओल्ड मैज मुदीन ने वापस सूचना दी। क्या वे सब मर चुके हैं? जनरल फेन्ना ने सख्त आवाज़ में पूछा। क्रूर तलवार मृत्यु सेवक हमें कठिन समय दे रहे हैं, सेना की सबसे अधिक संभावना है। यह बहुत जल्दी है, क्या किसी ने कुछ देखा? नहीं। जनरल फेना ने आखिरकार अपना धैर्य खो दिया। उसकी पीठ से कुछ झोंके दिखाई दिए और उसके पीछे तीन जोड़ी पंखों में तब्दील हो गए। पंख बेहद तेज और फुर्तीले थे, जिससे उसे हवा में स्वतंत्र रूप से अपनी दिशा बदलने और बदलने की अनुमति मिली। हज़ारों पत्ते कृपाण कत्लेआम हवा का झोंका। के चारों ओर की प्रचंड हवा हज़ारों पवन कृपाणों में बदल गई जो आगे की ओर बह रही थी।
सैकड़ों या यहाँ तक कि हज़ारों पूर्ववत एक पल के भीतर टुकड़ों में कट गए और गिरे हुए पत्तों की तरह ज़मीन पर बिखर गए। आगे का रास्ता अचानक साफ़ हो गया, मरे हुए अब खड़े नहीं हो सकते थे। थाउज़ेंड लीव्स सेबर के अपने लक्ष्य को हासिल करने के बाद एक और तेज हवा ने दूरी में और कटौती की। शक्तिशाली हवा का झोंका पिरामिड के एक किलोमीटर के भीतर तक फैल गया। मेरे पीछे आओ, जनरल फेना के रास्ता साफ़ करने के साथ ही सैनिकों का मनोबल तुरंत आसमान छू गया। कुछ दस्तों ने तुरंत जनरल फेना का पीछा किया और पिरामिड से एक किलोमीटर दूर क्षेत्र में आगे बढ़ गए। बेहतर होगा आप उसकी रक्षा करें। अगर वह अपने बालों का एक भी हिस्सा खो देती है तो मैं तुम्हें मरे हुए को खिलाने जा रहा हूँ। आदर्श शिनक्सिया के बगल में खड़े बेकार शूरवीर कुलुन पर टूट पड़ा जब उसने देखा कि आगे का रास्ता साफ़ हो रहा है। यहाँ तक कि अगर आपने कुछ नहीं कहा तो उसकी रक्षा के लिए एक शूरवीर के रूप में यह मेरी पवित्र ज़िम्मेदारी है, कुलून ने सख्त चेहरे से जवाब दिया। आदर्श गंभीरता से इस कुलुन एक नज़र में मिला। उसका नेक स्वभाव, जैसे कि वह दूसरों से श्रेष्ठ हो, आदर्श से अपने सारे दांत तोड़ देने का आग्रह कर रहा था, फिर भी उस लड़के की ताकत काफ़ी प्रभावशाली थी। आदर्श ने उसे तुरंत दस योद्धा स्तर के मरे हुए लोगों को मारते हुए देखा, और स्थिति कितनी अराजक होने के बावजूद उसने शिनक्सिया के सौ कदमों के भीतर एक भी मरे को नहीं जाने दिया। यह पता चला कि शिनक्सिया की रक्षा के लिए पार्थेनन मंदिर ने जो अंगरक्षक नियुक्त किया था, वह केवल सजावट नहीं था। भाई आदर्श, तुम फिर से कुछ खतरनाक करने जा रहे हो, शिनक्सिया ने कहा। चिंता मत करो, मैं किसी और से बेहतर अपनी रक्षा कर सकता हूँ। हमें इस लड़ाई को जल्द ही समाप्त कर देना चाहिए, या हम में से कोई भी इसे वापस जीवित नहीं करेगा, आदर्श ने गंभीरता से कहा। वे आसपास के मरे में गहरे थे। आदर्श किसी और से बेहतर जानते थे कि मरे हुए लोग कितने निर्मम होते हैं। यदि वे सिर्फ़ पिरामिड तक पहुंचकर लड़ाई जीत सकते हैं तो आदर्श का मानना था कि वह आसानी से अपने डार्क नोबल मेंटल के साथ ऐसा कर सकते हैं। मैं तुम्हारे साथ जा रहा हूँ, शिनक्सिया ने कहा। बस उसे रहने दो। ठीक है, आदर्श ने अपना विचार बदल दिया जब उसने उसकी आँखों में गंभीर रूप देखा। शिनक्सिया एक ब्लू फैंटेसी हॉर्न बीस्ट की सवारी कर रही थी, जिसे उसने साइकिक एलिमेंट से वश में कर लिया था। यह नीला और रोएदार था, जिसमें हाथी जैसे विशाल सींग, एक मज़बूत निर्माण और एक लंबी ड्रैगन पूंछ थी। ब्लू फैंटेसी हॉर्न बीस्ट शिनक्सिया की इच्छा के अनुरूप था, जिससे वह इस तरह की झड़प में भी आसानी से इधर उधर जा सकती थी। इसके अलावा ब्लू फैंटेसी हॉर्न बीस्ट भी काफ़ी मज़बूत था। इसकी युद्ध क्षमता को छोड़कर हमलों से बचने की इसकी क्षमता रात्रि राक्षस के बराबर थी। मैं भी आऊँगा, कुलुन ने शिनक्सिया को घोषित किया। चल दर। आदर्श एक छाया पक्षी में बदल गया और पिरामिड के लिए जाने वाली सेना के साथ पकड़ने के लिए मरे के कटे हुए शवों के माध्यम से लहराया। शिनक्सिया ने ब्लू फैंटेसी हॉर्न बीस्ट को पीछे छोड़ दिया। इधर उधर लाशें, अंग और खून बिखरा देखकर भले ही उसे उल्टी जैसा महसूस हुआ, लेकिन उसकी आँखों से भागने का कोई इरादा नहीं दिखा। उसने अपनी नज़रें आदर्श पर टिका दी, क्योंकि उसे उसकी नज़रों से उझल होने का डर था। जादूगर और मरे हर जगह लड़ रहे थे। आदर्श का फिगर अचानक किसी भी क्षण गायब हो सकता है।
उसे उसके पीछे कसकर चलना था, क्योंकि वह उसके साथ मिलकर किसी भी खतरे का सामना करना चाहती थी। मन पर नियंत्रण। शिनक्सिया की आँखों से एक पवित्र नीली रोशनी निकल रही थी। भारी कवच में एक ममी का चेहरा अचानक खाली हो गया, इससे पहले कि वह घूमा और अपने विशाल हथौड़ों को दूसरे मरे पर पटक दिया। आदर्श का दाहिना हाथ आग की लपटों में फटने ही वाला था कि वह इसे ममी पर फेंकने की योजना बना रहा था। जब उसने देखा कि मम्मी उसके लिए रास्ता साफ कर रही हैं, तो वह दंग रह गया। हेवी आर्मर ममी लगभग एक कमांडर स्तर के प्राणी के रूप में मजबूत थी। यह एक क्रूर तलवार मृत्यु सेवक से भी अधिक मजबूत था, फिर भी शिनक्सिया ने एक ही प्रयास से अपने दिमाग को नियंत्रित करने में कामयाबी हासिल कर ली थी। इसे एक टैंक में बदलकर आगे का रास्ता साफ कर दिया था। पवित्र आशीर्वाद मजबूत करो। शिनक्सिया ने ऐसा जादू किया जिससे आदर्श परिचित महसूस करता है। हेवी आर्मर ममी जल्द ही पवित्र मंत्र के प्रकाश में नहा गई, इसे और इसके हथौड़ों को एक चमकदार रोशनी में घेर लिया। जब हथौड़े मरे हुए व्यक्ति पर लगे तो प्रकाश ने हथौड़ों से होने वाले नुकसान को और बढ़ा दिया। भारी कवच ममी तुरंत एक क्रूर में बदल गई, आशीर्वाद प्राप्त करने के बाद जानवर से जूझते हुए मरे हुए लोगों को जमीन पर गिरा दिया। अविश्वसनीय आदर्श ने अपनी मुट्ठी पर आग की लपटों को दूसरी दिशा में निर्देशित किया और शिनक्सिया को एक बड़ा थम्सअप दिया। शिनक्सिया भी तुरंत मुस्कुरा दी, जैसे कि वह एक साल के प्रशिक्षण को लगन से बिताने के बाद से ही तारीफ का इंतजार कर रही हो। शिनक्सिया ने अपनी आंखें उठा लीं। मरे की सेना के माध्यम से उसने कुछ चांदी के बालों की एक झलक बेहोशी से पकड़ी। उसका लंबा लहंगा उसके शानदार सिलहूट के चारों ओर कसकर लिपटा हुआ था। यहाँ तक कि जब वह एक युद्ध के मैदान के बीच में गंदी, बदसूरत मरे हुए लोगों के साथ रेंग रही थी, तब भी वह चांदनी के नीचे बर्फ के लिली की तरह पवित्र और ठंडी थी। यह निंगशुए है, मुझे लगता है कि वह आगे बढ़ गई है, मु निंगशुए को देखते ही शिनक्सिया ने आदर्श को सचेत किया। धिक्कार है, वह इतनी गहरी क्यों जा रही है? वह लगभग पिरामिड पर है, क्या उसका दिमाग खराब है? मुनिंगशुए को देखते ही आदर्श चौंक गए। क्या मुनिंगशु थोड़ा और धैर्यवान नहीं हो सकता था और उसके साथ नहीं रह सकता था? वो पहले से ही एक पागल पागल था, लेकिन मुनिंगशुए उससे भी ज्यादा पागल था। आदर्श शिनक्सिया और कुलुन ने तुरंत रास्ता बदल दिया और म्यू निंगशुए की ओर चल पड़े। गंदी लड़ाई में बर्फ तेजी से गिरी। बर्फ की कीलें बिना रुके जमीन से बाहर निकल गईं। स्पाइक्स ने मरे नहीं को पूरी तरह से बाधित कर दिया। गठन उन्हें कास्टिंग करने वाले व्यक्ति के करीब जाने से रोकता है। यह महिला बहुत प्रभावशाली है, हवा में 10 मीटर तैरती मुनिंगशुए को घूरते हुए कुलुन ने कहा। उसके डोमेन में वॉरियर स्तर से नीचे के प्रत्येक मरे को मूल रूप से कोई मौका नहीं मिला, क्योंकि वे आधे मिनट के भीतर घने और सटीक बर्फ के स्पाइक्स से मारे गए थे। मजबूत मांस के साथ केवल योद्धा स्तर के मरे ही रह गए। आदर्श एक आग की तोप की तरह था, अपने विनाशकारी मंत्रों के साथ मरे हुए लोगों के साथ फैले एक क्षेत्र के माध्यम से विस्फोट कर रहा था। हालांकि म्यू निंगशु का आइस डोमेन और भी सनकी था। उसके डोमेन में मरे की संख्या पूरी तरह से नगण्य थी। एक मिनट के भीतर उसके डोमेन में सौ सर्वेंट क्लास मरे पूरी तरह से जम जाएंगे और उनमें से एक हजार के साथ भी ऐसा ही होगा।
जब तक एक शक्तिशाली मरे नहीं दिखाई दिए, मुनिंगशुए सभी नौकर वर्ग के मरे हुए लोगों के लिए एक बुरा सपना था। उनमें से हज़ारों बर्फ़ की तरह टुकड़ों में बिखर गए और आधा किलोमीटर की दूरी तय की। निंगशु शिनक्सिया ने म्यू निंगशु के कानों में अपनी आवाज़ पहुँचाने के लिए साइकिक वॉयस का इस्तेमाल किया। मुनिंगशु ने उन पर ध्यान दिया। जब वह बोलने वाली थी तो उसकी निगाह अचानक तेज हो गई क्योंकि उसके होंठ उसकी सांस के नीचे कुछ बुदबुदा रहे थे। आइसबाउंड ताबूत म्यू निंगशुए ने आदर्श और शिनक्सिया के ऊपर एक विशाल बर्फ़ के क्रिस्टल को बुलाते हुए आगे की ओर इशारा किया। आदर्श दंग रह गया। मुनिंगशुए क्या सोच रही थी? क्या वह पहले ही बहुत सारे मरे हुए लोगों को मारने से अपना दिमाग खो चुकी थी कि वह अब यह नहीं बता सकती कि उसके सहयोगी कौन थे?